नमस्कार नमस्कार नमस्कार, स्वागत है आप सभी का उत्कर्ष ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। आ, कई बच्चे कह रहे सर आइए, आ गया, बिल्कुल आ गया मैं, ठीक है। तो कभी कभार एक आध मिनट ऊपर नीचे हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। देखिए इंग्लिश लैंग्वेज की आप क्लास पढ़ रहे हैं, ठीक है, मुझे पूरी पूरी उम्मीद है कि आपको बातें समझ में आती चली जा रही होंगी। पैसिव वॉइस का टॉपिक पढ़ रहे हैं, ठीक है। इससे पहले टेंस का टॉपिक पढ़ा था, कुछ एक्टिव पैसिव, एक कुछ एक्टिव पैसिव भी अपनों ने देखे हैं, ठीक है ना। इडियम्स और फ्रेजेस भी सीखते चले जा रहे हैं। तो धीरे धीरे करके यूं एक एक टॉपिक को अपने धीरे धीरे कवर करते चले जाएंगे और चीज़ों को अच्छे से समझते चले जाएंगे। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि बिना टाइम वेस्ट के हम अच्छी बातें सीख रहे हैं ताकि वो एग्जाम के अंदर आपकी मदद कर पाएँ और आपके चेहरे पर एक मुस्कान आए और उस मुस्कान के साथ आप बाहर आए। नर्मदा जी को गुड इवनिंग है सभी को, नमस्कार है। सुमाती जी को, परीक्षा जी को, नाम परीक्षा जी का तो नाम ही परीक्षा ही है, ठीक है, ठीक है। तो सबको नमस्कार, सबका स्वागत है उत्कर्ष ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। आपके साथ पढ़ने वाले दोस्तों को सबको फटाफट से इनवाइट कर लीजिए। अब इधर उधर की बातें मैं करूंगा नहीं, सीधा आता हूं अपने मेन मुद्दे पर, जो कि हम पढ़ रहे हैं पैसिव वॉइस, ठीक है। उम्मीद करता हूं सभी स्वस्थ होंगे, हंस रहे होंगे, खेल रहे होंगे, चाय पी के बैठे होंगे, बिल्कुल अटेंटिव होकर। अटेंटिव का एक छोटा सा ट्रिक मैंने आपको दे रखी है, हेडफोन ईयरफोन सेट रखा करो, ठीक है। बढ़ता हूँ आगे, सेंटेंस लेके आता हूँ। ये रहा जी अपने पास सेंटेंस। कल हमने बात करी थी ना कुछ सेंटेंस के बारे में, तो मैंने आपको कुछ मूल मंत्र दिया था, एक एक दिया था मैंने मूल मंत्र आपको कि जैसा एक्टिव वैसा पैसिव, है ना। कभी टेंस वगैरह में कोई चेंज होता नहीं है, जैसा एक्टिव वैसा पैसिव रहता है। आज चीजों को और अच्छे से कवर करते चले जाएंगे। पहले मैं अपने हाथों के ये जिनको थोड़ा सेट कर लेता हूं, अब फोकस करता हूं। देखो, we waste much time on trifles, और बड़ी सच्ची बात भी है ये। We waste much time on trifles, हम छोटी मोटी बातों पे बहुत समय व्यतीत करते हैं, बहुत समय वेस्ट करते हैं, नष्ट करते, खराब करते हैं। ट्राइफल्स का मतलब, ये मीनिंग आपको पता ना चाहिए, ट्राइफल्स का मतलब होता है छोटी मोटी बातें, ठीक है ना। तो अब आपने श्रीवास्तव जी क्या कहते हैं, उत्कर्ष क्लासेस से आज हमने यूपी टेट और सी टेट क्वालिफाई किया, बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको, ठीक है। और आपने ही क्या, बाकी और भी बहुत सारे बच्चे करेंगे, ये तो बहुत अच्छी बात है। आपका एक, एक तरीके से आपने बहुत अच्छा एक एडमायर करा है, प्रशंसा करी, बहुत अच्छी बात है। अब आप इधर आइए सेंटेंस में और, और भी आप आगे भविष्य में एग्जाम्स क्लैरिफाई करते चले जाएं। वी वेस्ट, वेस्ट वर्ब की कौन सी फॉर्म है? वी वेस्ट, वेस्ट है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ठीक है। We plural था, प्लूरल के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आ रही है। अच्छा, we waste much time on trifles, छोटी मोटी बातों पे हम बहुत समय व्यतीत करते हैं। और we waste much time on social media, हम सोशल मीडिया पे भी बहुत समय अपना खराब करते हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब आपको जैसा एक्टिव वैसा पैसिव, कंफर्म बात है। अगर उसने प्रेजेंट की फॉर्मेशन दे रखी है तो आंसर में आपको कंफर्म is M R और वर्ब की थर्ड फॉर्म मिलेगी। लो भाई साहब, ये तो मेरा जवाब किसी हालत में नहीं हो सकता। कलर चेंज करता हूँ, कलर कोई डिफरेंट टाइप का लेके आता है, ये ये कलर ले लेते हैं। देखो ये आंसर तो किसी भी हालत में नहीं होगा, कारण क्यों, मच टाइम वॉज लगा हुआ है, मैं सोचूंगा भी नहीं, टाइम लगाऊंगा ही नहीं यहाँ पे, पेपर में भी नहीं लगाना अपना टाइम यहाँ पे। Will be, ये भी गया, ये भी किसी हालत में आपका जवाब नहीं हो सकता। अच्छा, ऑप्शन बचते हैं अपने पास ये दो, much time is wasted by us on trifles और much time is wasted on trifles. याद रखिएगा, बेसिकली है ना, बाई अस को मैं यहाँ पे आंसर इसलिए मान रहा हूं कि आपके जो बेसिकली जो स्टेट लेवल के जो एग्जाम्स होते हैं, है ना, इनमें यूपीएससी बेसिकली है ना बाई एस को और बाई you को प्रेफर नहीं करती। यूपीएससी तो बाई एस और बाई you को प्रेफर नहीं करती, लेकिन ज्यादातर और जो एग्जाम होते हैं उनमें बाई एस को माना जाता है। तो आंसर होगा मच टाइम सिंगुलर था, इज लगा और वर्ब की फॉर्म आ गई third, by us on trifle. छोटी मोटी जो बातें होती हैं उन पे हमारे द्वारा बहुत समय व्यतीत किया जाता है। आगे बढ़ रहे हैं। The storm did much damage. देखो द स्टॉर्म, स्टॉर्म का मतलब तूफान, तूफान ने डिड मच डैमेज, बहुत नुकसान किया, ये सेंटेंस है। एक बात पहले तो आपको यहाँ अच्छे से ये याद रहनी चाहिए कि डिड जो है ना ये वर्ब की सेकंड फॉर्म है दोस्तों, ये डिड है ना वर्ब की सेकंड फॉर्म है, पहले यही बात ध्यान में रखना। कोई हेल्पिंग वर्ब नहीं, अगर हेल्पिंग वर्ब होती तो मेन वर्ब के तौर पे कहीं ना कहीं फर्स्ट, फर्स्ट फॉर्म दिखाई दे रही होती कि नहीं होती, तो ये खुद ही क्या है वर्ब की सेकंड फॉर्म है। एक बात। दूसरा, अब अपने को आंसर लेके आना है। अब आप खुद सोचे कि वर्ब की सेकंड फॉर्म है, कंफर्म आंसर में आपको वॉज और वर मिलेगा, ये कंफर्म बात है, वॉज और वर मिलना है। तो अब इसमें वॉज और वर के ऑप्शन कितने दे रहे हैं, ये तो सवाल ही पैदा नहीं हो रहा, इसमें भी नहीं दिख रहा और इसमें दिख रहा था, लेकिन इसमें देखो मीनिंग क्या बन गया, द स्टॉर्म वॉज डैमेज्ड, तूफान वॉज डैमेज, तूफान के नुकसान हुआ, नुकसान तूफान के नहीं हुआ, तूफान ने तो नुकसान किया है, तो ये फिर इसका मीनिंग चेंज हो गया। तो जैसा एक्टिव वैसा पैसिव। सर जी हिंदी मीनिंग भी बता दीजिए, अभी बताता हूं। द स्टॉर्म, तूफान ने डिड किया, मच डैमेज बहुत नुकसान किया, ये लीजिए तूफान ने बहुत नुकसान किया। अब यहां पे आंसर बचता है अपने पास एक ही, मच डैमेज। याद रखिएगा डैमेज जो होता है ना, मैं लिख देता हूं आप सभी के लिए, ये जो डैमेज है ये है अनकाउंटेबल नाउन। ये क्या है? अनकाउंटेबल नाउन है। अनकाउंटेबल का मतलब होता है जिसको गिना नहीं जा सकता, और अनकाउंटेबल नाउन के बाद हमेशा सिंगुलर वर्ब आती है। कैसी वर्ब आती है? सिंगुलर वर्ब को यूज करा जाता है, एक वचन, ठीक है। तो तूफान ने बहुत नुकसान करा है, ठीक है ना। अंकिता जी को, आरती जी को, ठीक है ना, ऑफिशियल कंचन जी को, सब अपना जवाब भी सही दे रहे हैं। सभी को गुड इवनिंग, नमस्कार। ज्योति जी, दिव्या जी, ठीक है ना, योगिता जी, सबको नमस्कार। सब आपको, गब्बर साहब भी है, कोई गब्बर भी है, जैक, ठीक है, नाम कहाँ से ढूंढ के लेके आते हो आप पता नहीं। ये क्या आंसर हो गए, ये ध्यान रखिएगा। तो अनकाउंटेबल नाउन के बाद वर्ब हमेशा कौन सी लगती है? सिंगुलर। सिंगुलर लगाई, वॉज और वर्ब की कौन सी फॉर्म आ गई? थर्ड। आगे बढ़ रहा हूं। It is time to take tea. अगर आपने ध्यान से फोकस्ड होकर टेंस वाले पार्ट को पढ़ा है ना, तो वहां पे मैंने आपको दो बातें बताई थी और उनकी जरूरत पड़ेगी अभी यहाँ पे, इसलिए मैं वापस से रिकॉल करवा रहा हूं। आपको याद हो तो मैंने कहा था एक तो होता है इट इज हाई टाइम, एक तो मैंने आपको कहा था इट इज हाई टाइम। अच्छा, हाई की जगह पर इट इज अबाउट टाइम भी हो सकता है, इट इज अबाउट टाइम। एक मैंने कहा था कि जरूरी नहीं है कि दोनों के दोनों हो ही, जरूरी नहीं है, यह भी हो सकता है इट इज टाइम। ये नाराजगी जाहिर करने वाले सेंटेंस है, बेसिकली इनके बाद वर्ब की आती है सेकंड फॉर्म। ये तो नाराजगी जाहिर करने वाले सेंटेंस थे। और एक मैंने कहा था कि इसी इट इज टाइम के बाद अगर आपको दे रखा हो टू, और टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, टू के बाद वर्ब की बेसिकली हमेशा नहीं, टू के बाद क्या जिंदगी में हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है? बिल्कुल नहीं। अगर इस क्लास के साथ जुड़े रहोगे, आगे आने वाले टॉपिक्स में बताऊंगा कि टू के बाद वर्ब का फोर्थ पैटर्न आईएनजी वाला भी आएगा। It is time plus two, ये सेंटेंस में क्या दिखाता है? डिटर्मिनेशन दिखाता है, डिटर्मिनेशन, दृढ़ निश्चय दिखाता है। ये बात रिकॉल कर रहा हूं स्पेशली इस सेंटेंस को सही करवाने के लिए।
अब आप खुद देखो, it is time to take tea, यही समय है टू टेक टी, चाय लेने का, चाय पीने का यही समय है, ठीक है ना। टेंथ में कई बच्चे अपना बता रहे हैं बी, बिल्कुल बी, जिन्होंने जिनका जवाब बी है बिल्कुल ओके, एकदम सही है, ये लो टिक लगा देता हूं। अब कारण क्या है इसमें, it is time to take tea was. अब काम की बात ये सीख लो, टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म कभी भी हो एक्टिव पार्ट में, तो जब आप इसका पैसिव बनाते हो ना तो वो होता है टू प्लस बी और वर्ब की थर्ड फॉर्म। ये ध्यान रखना, ये होगा कहां पे, पैसिव में। इनको बोलते हैं इन्फिनेटिव टाइप के सेंटेंस। क्या बोलते हैं इनको? इन्फिनेटिव टाइप के सेंटेंस होते हैं, ये ध्यान रखिएगा। तो याद रखना टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ये टू प्लस बी और वर्ब की थर्ड फॉर्म में बदलेगा। तो इसमें तो वॉज लगा गया, इसमें शुड गया, इसमें हैड बीन गया, आंसर एक ही बचा, it is time for tea, यही समय चाय के लिए, टू प्लस बी और वर्ब की थर्ड फॉर्म, ये आपका आंसर होगा, ध्यान रखिएगा। शांति जी, शुभम जी, सब अपना जवाब ओके दे रहे हैं भाई टेंथ में भी, Sadhana ji, Ashu ji, Anshu ji. The king gave him a handsome reward, the king gave him a handsome reward. एक बात सोचिए आप, the king gave him a handsome reward, object कौन सा है? एक तो हिम है, एक ए हैंडसम रिवॉर्ड है। ए हैंडसम रिवॉर्ड से कोई आंसर बन रहा है क्या? बिल्कुल बन रहा है, कोई बात नहीं। हिम से भी बन रहा है क्या? बन रहा है। लेकिन इसमें क्या किया कि ए हैंडसम रिवॉर्ड से बन तो रहा था, लेकिन a handsome reward was given by him, उसके द्वारा दिया गया। यार उसके द्वारा थोड़ी दिया गया, दिया तो किसके द्वारा गया है? The king के द्वारा। ये आंसर गया। फिर देखते हैं, he was given a handsome reward by the king, ये हो सकता है, चेक कर लेंगे। He was given the handsome reward by a king, ठीक है भाई, ये भी हो सकता है, लेकिन इसमें गड़बड़ ये कर दी, बाय ए किंग कर दिया, ये गया, क्योंकि किंग के पहले आर्टिकल कौन सा लगा पड़ा? दा लगा पड़ा था, ये भी गया। डी जो अपना आंसर दे रहे हैं ना, वो थोड़ा सा योगिता जी फोकस करे, बाय हिम की, उसके द्वारा दिया गया है, जबकि दिया किसके द्वारा गया है? किंग के द्वारा दिया गया, राजा का। तो आपने ये अर्थ ही बदल दिया, तो किंग के द्वारा, राजा के द्वारा गेव हिम दिया गया उसको एक हैंडसम रिवॉर्ड में एक अच्छा खासा रिवॉर्ड इनाम दिया गया, एक अच्छा खासा इनाम दिया गया उसको, ठीक है। अब गए दो ऑप्शन, अब इन पे देखते हैं ए और सी, ये दो ऑप्शन बचे। He was given by the king a handsome reward और he was given a handsome reward by the king, he was given a handsome reward. देखो बेसिकली बाय सबसे लास्ट में पहुंच जाए ना, ये ज्यादा ठीक रहता है। तो आंसर कौन सा होगा? सी होगा। इसको भी मैं नहीं मान रहा, कारण है क्योंकि बाय को बेसिकली सबसे लास्ट में पहुंचा दिया जाए मच बेटर। बाकी हमेशा डिपेंड नहीं करता, सेंटेंस में ऑप्शन पे भी देखना पड़ता है। आगे बढ़ रहा हूं। I don't like people keeping me waiting, बहुत जबरदस्त सेंटेंस है, एग्जाम में आने लायक सेंटेंस। मैं चाहता हूं कि आप इसका जवाब दें कि इसका क्या जवाब होगा, ट्वेल्थ का आंसर क्या होगा। आप है ना जो आंसर, जो कमेंट्स में आंसर लिखते हैं उनमें क्वेश्चन का नंबर जरूर लिखा करो, वन है, two three four five six seven, ताकि मुझे आइडिया लगे कि आप कहां पे चल रहे हैं, ठीक है ना। अब देखो, आई डोंट लाइक पीपल, मैं पसंद नहीं करता लोगों को, ये इसका हिंदी अर्थ है क्या? बिल्कुल नहीं।
ये इसका हिंदी अर्थ है ही नहीं, इसका हिंदी अर्थ ये बनता है I don't like, मैं पसंद नहीं करता पीपल कि पीपल कीपिंग मी वेटिंग, लोग मुझे इंतजार करवाए, ये मुझे पसंद नहीं है, ये कह रहा है वो सेंटेंस में, ठीक है। अब क्या बनेगा, I don't like, मैं आपको ये वर्ब बताता हूं, एक तो होती है लाइक, एक होती है वांट और एक होती है एक्सपेक्ट। ये तीनों वर्ब आप थोड़ी सी ध्यान देना, ये तीन वर्ब है, इनमें कभी भी पैसिव बनाते समय नो चेंज, इनमें कोई भी चेंज नहीं करना होता। पैसिव बनाते समय, पैसिव में नो चेंज, पैसिव बनाते टाइम इनका क्लोज वैसा का वैसा रखा जाता है, अगले क्लोज का पैसिव बनाया जाता है। अब एक बात सोचिए आप, पीपल कीपिंग, ये जिरंड है, ये जिरंड का फॉर्मूला है। इज एम आर के साथ अगर आईएनजी आता है, इज एम आर के साथ अगर आईएनजी आता हो तब आप क्या करते हैं, is am are plus being और वर्ब की third form. Is am are के साथ बीइंग और वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाते हैं ना। यहाँ पे आपको इज एम आर दिखाई दे रहा है क्या? यहाँ अकेला आईएनजी आ रहा है, ये जिरंड का केस है, जिरंड लग रहा है यहाँ पे। और अगर जिरंड की बात हो रही है तो आप क्या करो, खाली इज एम आर को दिमाग से निकालो और बीइंग को लेके आ जाओ, क्योंकि इज एम आर के साथ वर्ब की फोर्थ पैटर्न होता है, तो आप उसमें is am are plus being और वर्ब का थर्ड पैटर्न करते हो ना। यहाँ क्या करो, इज एम आर नहीं है रहने दो, बीइंग ले आओ और वर्ब की थर्ड फॉर्म ले आओ। पहले चेक करते हैं, I don't like people are kept me waiting. इसमें देखो आप, आर कहीं था क्या सेंटेंस में? पहले ही नहीं था, तो यहां नया क्यों लेके आ रहा हूं मैं? नहीं। I don't like people were, इस पे तो विचार ही नहीं करना, वॉज और वर का तो कोई खेल ही नहीं है। I don't like being, हो सकता है जवाब चेक कर लेंगे। और I don't like people are being, फिर वही आर आ रहा है और फिर वो बीइंग आ रहा है और फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म आ रही है। मैं इस आंसर को क्यों उड़ा रहा हूं, कारण है मेरे पास। मैं आपको क्या कारण दे रहा हूं कि जिरंड का जब पैसिव बनाना है ना तो खाली बीइंग और वर्ब की थर्ड फॉर्म लगा लो, क्योंकि जिरंड में इज एम आर तो पहले ही नहीं थे, तो हम इज एम आर के साथ फिर ऐसे करें क्यों? तो आंसर कौन सा होगा अपने पास, सी, ये इसका आंसर होगा। तो ये ध्यान रखना, छोटी सी बात है जो आप, ठीक है ना। तो I like है, वांट और एक्सपेक्ट है, इनको आपको फोकस करते रहना है, ठीक है। सी आंसर जिनका है वो एकदम शांति जी, जैक जी, सी पूजा जी, शांति जी, सब अपना जवाब ओके दे रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। अलका जी, रेखा जी, Ankita ji. The mason is building a wall, जो मैशन है ना वो एक बिल्डिंग क्या क्या बना रहा है, वो एक वॉल, एक दीवार बना रहा है। मैशन किसे बोलते हैं? राजमिस्त्री को बोलते हैं, मिस्त्री मजदूर को बोलते हैं, आप यूं याद रख लीजिए। ये नवोदय विद्यालय के पीजीटी 2019 के अंदर आया हुआ भी क्वेश्चन है। तो अब देखो अपने को इसका पैसिव बनाना है। इसके बाद वर्ब का कौन सा पैटर्न है? फोर्थ पैटर्न है, आईएनजी वाला। आईएनजी वाला है तो पैसिव क्या बनेगा? इज एम आर के साथ बीइंग लगेगा और वर्ब की थर्ड फॉर्म लगेगी। तो चेक करते हैं भाई कहां कहां ये काम हो रहा है कि नहीं हो रहा। अच्छा, इसमें तो नंबर आ रहा है बीन का, गया, क्योंकि बीइंग आता है। फिर इसमें is being build हो सकता है, देख चेक कर लेंगे। The wall was being built, ये इसलिए तो गया क्योंकि इसमें नंबर किसका है, वॉज का। विचार ही नहीं करूंगा, पढ़ के टाइम वेस्ट ही नहीं करूंगा, ठीक है ना। कई अपना आंसर सी दे रहे हैं, गलत दे रहे हैं भाई। The wall is being built, अब ऑप्शन बचते ही दो, इन दोनों में मैं चाहता हूं आप अपना जवाब दो कि 13 नंबर में, 13 नंबर में आपका जवाब क्या। 13 में कहीं डी बता रहे हैं, बिल्कुल सही बता रहे हैं। 13 में जो डी बता रहे हैं वो ऑफिशियल कंचन जी बता रहे हैं, एकदम ओके। कारण है भाई साहब, बिल्ड, देखो बिल्ड की थर्ड फॉर्म होती है ना जो, वो कौन सी होती है, बिल्ट होती है। तो ये भी इसका जवाब नहीं होगा। क्या कहता है, वॉल, वॉल सिंगुलर है, इज लगा, बीइंग लगा, बिल्ट लगा, बाय the mason, ये इसका आंसर होगा।
चलो आगे पढ़ते हैं। They poured water on us, poured का मतलब होता है उड़ेलना, देखो ऐसे करके उड़ेल दिया ना किसी ऊपर, ये उड़ेलना। They poured water on us, उन्होंने हमारे ऊपर पानी उड़ेल दिया। इसका पैसिव बनाना है, कोई फर्क, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। देखो पोर्ड है जो वर्ब की कौन सी फॉर्म है, सेकंड फॉर्म है। अब वर्ब की जो सेकंड फॉर्म है ये किसमें बदलती है, पढ़ा चुका आपको। वर्ब की सेकंड फॉर्म जो है ये किसमें बदलेगा, ये बदलेगा वॉज ऑब्लिक वर, और वर्ब की कौन सी फॉर्म है, थर्ड फॉर्म में। ये वर्ब की सेकंड फॉर्म है एक्टिव, और ये पार्ट बन गया इसका पैसिव, चेक कर लेंगे। अच्छा वाटर ये इसका ऑब्जेक्ट है, ऑन अस को नहीं मान सकते क्योंकि इसमें प्रेपोजिशन जुड़ा हुआ है ना, ये अपने काम का ऑब्जेक्ट नहीं रहा। तो यहाँ पे वाटर जो है वो है अपना अनकाउंटेबल नाउन। वाटर याद रखिएगा, वाटर हमेशा जो पानी है ना, ये पानी जो है ये क्या है, अनकाउंटेबल है। यू सी एल लिख देता हूं मैं, अनकाउंटेबल नाउन है। अनकाउंटेबल नाउन के बाद आती है जो वर्ब, वो कौन सी होती है, थोड़ी देर पहले ही बताया था मैंने, सिंगुलर रहती है। 14 में कहीं अपना डी आंसर दे रहे हैं, ठीक है, चेक कर लेते हैं। वी वर गया क्योंकि वी तो ऑब्जेक्ट नहीं है, हैड बीन सवाल ही पैदा नहीं होता, वाटर हैड बीन सवाल ही पैदा नहीं है, वाटर वॉज, वाटर के बाद वॉज लिखा, poured on us by them. याद रखिएगा बेसिकली जनरली मैं लिख देता हूं आपके लिए यहाँ पे, generally we don't use by them, by them. याद रखिएगा मैंने जनरली लिखा है, सामान्यतः, सामान्यतः हम है ना बाय देम को यूज नहीं करते, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि ये लो पे लकीर हो गई ये बात कि कभी बाय देम हो ही नहीं सकता क्या। मैंने ऐसे बहुत सेंटेंस देखे जिनमें बाय देम को सही माना गया है, लेकिन वहां सेलेक्ट करने पड़ते हैं जो ऑप्शन आपके सामने होते हैं। जब चार ऑप्शन देते हैं उनमें मोस्ट अप्रोप्रिएट, सबसे ज्यादा सही को चुनना पड़ता है, ठीक है। तो ये इसका आंसर होएगा। आगे बढ़ रहा हूं। What makes these holes, जैसा एक्टिव वैसा पैसिव, जैसा एक्टिव वैसा पैसिव। अब जैसा एक्टिव अगर वैसा पैसिव है, कई बच्चे पूछ रहे सर क्या चल रहा है, लो बताओ, एक्टिव पैसिव चल रहे हैं मेरे दोस्त, पिछली क्लासेस अगर आपने नहीं देखी तो बता देता हूं, एक्टिव पैसिव चल रहे हैं, ठीक है ना। सर अस का वी में चेंज कर सकते हैं ना, बिल्कुल अस का वी होता है, बिल्कुल क्यों नहीं होता, लेकिन वो पैसिव एक्टिव जब उल्टा पुल्टा बनवाता है तब करता है इसका। लेकिन अगर हम बेसिकली we का अस बेसिकली यूपीएससी के एग्जाम में नहीं करा जाता। अभी आते हैं इस पे what makes, जैसा एक्टिव वैसा पैसिव, अपना वही आंसर होगा जिसमें व्हाट से ही शुरू कर रहा है। ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, इनको पढ़ के अपना समय भी वेस्ट नहीं करना एग्जाम के अंदर आपको, कि आप इनको पढ़ भी दे रहे हो कि यार कोई चमत्कार होएगा और ये डू वाला सही हो जाएगा या हु वाला सही हो जाएगा, सवाल ही पैदा नहीं होता। पहली बात तो आंसर इसका ये रहा, लेकिन फिर भी आपको पता तो होना चाहिए ना कि ये जो वर्ड लिखा हुआ है इससे कैसे कैसे हो गया। व्हाट के बाद इसने मेक्स लिखा, क्वेश्चन मार्क आ रहा है लास्ट में, तो मेक्स वर्ब को रखा उसने, तो हम भी क्या करें, वर्ड के बाद आर को लेके आएंगे। अच्छा आर ही क्यों सेलेक्ट किया, इज और एम को क्यों नहीं करा, कारण है these holes, ये प्लूरल है, ये क्या है, प्लूरल है, बहुवचन है, बहुवचन है तो इसने क्या लगाया, आर लगाया। तो what are these holes made by, make की थर्ड फॉर्म मेड होती है बाय। अच्छा what make these holes, ये बन गया इसका आंसर, ये इस तरीके से बनेगा। बिल्कुल बी भी जो अपना जवाब दे रहे हैं एकदम ओके दे रहे हैं, दिव्या जी, शुभम जी, नर्मदा जी, सिगने सनक जी, सब अपना जवाब ओके दे रहे हैं जी।
कईयों ने आज इंग्लिश की पहली क्लास ली, बहुत अच्छे भैया, आप कंटिन्यू रखेंगे आप। पूर्णिमा जी फिफ्टींथ में भी बता रहे हैं, सिक्सटींथ में बताइए भैया अब क्या आंसर होगा। When their mother was ill, the children were looked after by their neighbors. अब एक बात सोचना, आप खुद थोड़ा सा फोकस करना बेटा, ये बोल रहा है कि एक्टिव बनाओ, ये तो पैसिव पहले ही बना पड़ा है। तो अच्छा पता कैसे चल जाता है कि ये पैसिव बना पड़ा है? स्टूडेंट होने के नाते एक क्वेश्चन है मेरा। देखो यहां पे लिखा हुआ वर और वर्ब के वर के बाद लुक्ड आफ्टर दिया हुआ है, तो वॉज और वर के बाद अगर वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है तो ये कोई एक्टिव पार्ट में तो नहीं आती, ये तो कहां आती है, पैसिव में आती है। तो मतलब पहले से पैसिव बना पड़ा है बेटा, आपसे वो एक्टिव बनवा रहा है, है ना। अब अगर आपसे वो एक्टिव बनवा रहा है तो मूल मंत्र याद रहना चाहिए कि जैसा एक्टिव वैसा पैसिव। तो ऑब्वियस सी बात है, जैसा पैसिव वैसा एक्टिव भी है। मेरा आंसर कंफर्म है, जिस आंसर में वर्ब की सेकंड फॉर्म छपी होगी ना वो मेरा जवाब होगा, जिसमें वर्ब की सेकंड फॉर्म होगी। चेक कर लेते हैं। When their mother was ill, their neighbors looked after the children. क्या पता ही हो जाए, दूसरा चेक कर लेते हैं। The children had been, लो भाई साहब मैं पढ़ूंगा भी नहीं, हैड बीन लिखा पड़ा है, पढ़ने की जरूरत नहीं है। फिर when their mother being, लो मैं इसको भी नहीं पढ़ रहा, बीइंग इल मतलब ही नहीं, ऊपर तो वर्ब की सेकंड फॉर्म का खेल चलने वाला है। फिर इसमें चेक कर लेता हूं, neighbours looked after the children when the, when the mother, अच्छा पहली बात तो द मदर, जबकि थी दियर मदर, चलो कोई बात नहीं। वाज टेकन इल, टेकन का क्या खेल है भाई? जवाब एक ही बच्चा, ऑप्शन तो एक ही है वही सही है, लेकिन फिर भी सीख लेते हैं। ये देखो कई अपना जवाब डी दे रहे हैं, दोस्तों डी पे विचार करो यार, टेकन इल लिखा हुआ है, उधर दा मदर लिखा हुआ है, वहां क्या दियर मदर था, तो मीनिंग ही चेंज हो रहे हैं, ठीक है ना। गब्बर साहब चेक करो, गलत जा रहा है आपका, ठीक है ना। सिक्सटींथ में ए बता रहे हैं, ए जवाब सही है। अब चेक करते हैं, पहले तो ये डब्ल्यू जो है ना इसको थोड़ा सा कैपिटल कर देता हूं मैं। When their mother was ill, यहां से लेकर और यहां तक है ना ये फ्रेज है, फ्रेज का मतलब एब्स्ट्रैक्ट फॉर्म है, इसमें कोई चेंज नहीं होगा। The children were looked after by their children, तो वाज इल दियर नेबर्स, उनके नेबर्स ने looked after the children, neighbours plural था ना, प्लूरल था तो उसने क्या लगाया था, वर लगाया था, प्लूरल, नेबर्स प्लूरल था, तो the children were looked after, इस तरीके से बनेगा। ये इसका आंसर हो गया। ये मैंने ऑप्शन फटाफट से यूं चुटकियों में सट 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 करके डिलीट किए। हाँ बिल्कुल पूजा जी ये सही बात है, इसे बड़े काम का है कि जैसा एक्टिव वैसा मैं कह रहा हूँ कि काम का क्या तो मूल मंत्र है। आगे बढ़ते हैं। They saw him climbing over the fence, they saw him climbing over the fence, उन्होंने उसको देखा कहां चढ़ते हुए, climbing over the fence, fence के ऊपर चढ़ते हुए देखा, कोई बात नहीं, देखा तो। सा है, सा है वर्ब की सेकंड फॉर्म, बदलेगा आंसर जो भी बनेगा उसमें वॉज और वर होना चाहिए। अब चेक करते हैं, दे वर सीन, एक बात सोचिए, शुरुआत ये भी दे से थी, ये भी दे से कर दी, गया सवाल है। They were seen climbing over the fence, आहा, दे सा हिम, हिम को इधर लाना है वो ही में बदलेगा। अच्छा द फेंस वाज सीन, दीवार को थोड़ी देखा गया था उसके ऊपर चढ़ते हुए, दीवार ऊपर थोड़ी चढ़ रही थी, वो दीवार के ऊपर चढ़ रहा था, गया। दो ऑप्शन गए अपने, अब अपने पास बचता है बी और डी, चेक कर लेते हैं। He was seen, he was them climbing, बन रहा है क्या कोई खेल बन रहा है? देखो He was, was के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म है, क्योंकि वर्ब की सेकंड फॉर्म थी ना, वॉज और वर वर्ब की थर्ड फॉर्म में आएगी, तो आंसर खुद चेक कर लो, वॉज के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म इसी एक ही ऑप्शन में, इसमें नहीं थी, कहां गया था वो कंफ्यूजन वाला वॉज, इसके बाद तो क्लिम्बिंग ही वापस दे रखा था, तो फिर क्या होगा, ही वॉज सीन, वो देखा क्लिम्बिंग ये जिरंड है, ये तो वैसा वैसा रहने वाला, ठीक है ना। जैसे आपने कहा ना आई सा हिम, आई सा हिम प्लेइंग, मैंने उसे देखा, आई सा हिम, मैंने उसे देखा प्लेइंग खेलते हुए, आई सा हिम टीचिंग, मैंने उसे देखा पढ़ाते हुए। ये जो प्लेइंग हो गया, टीचिंग हो गया, ये तो जिरंड की फॉर्मेशन हैं, लेकिन आई सा हिम ये मेन वर्ब का काम कर रहे थे। तो इस तरीके से आपका आंसर कौन सा बना, सेवनटीन्थ का बी बन गया। आगे बढ़ रहा हूं, how will you watch him, how will you watch him, check कर लेते हैं कैसे क्या बनेगा क्या नहीं बनेगा। How will you watch him, देखो कई बच्चे क्या गड़बड़ कर जाएंगे, डब्ल्यू एच को देखते ही तुरंत है ना बाई हुम बना के बैठ जाएंगे, अरे वो इसके ऊपर टिक लगाएंगे जो किसी हालत में नहीं होगा। देखो जो हु होता है ना उसको तो बाई हुम में बदलते हैं, हु को किस में बदलते हैं, बेसिकली बाय हुम में बदलते हैं। लेकिन जो डब्ल्यू एच वर्ड रहेगा, जैसा एक्टिव वैसा पैसिव, हाउ का हाउ जिसमें लिखा हो ना वो आपका आंसर होने वाला है। डब्ल्यू एच का डब्ल्यू एच ही रहता है, जैसे थोड़ी देर पहले वोट वाला किया था ना, ऐसे ही इसमें डब्ल्यू एच वाला हाउ है, एच ओ डब्ल्यू, हाउ का हाउ का ऑप्शन मुझे तो ये नहीं दिख रहा, ये भी नहीं दिख रहा, ये था ही नहीं, एक ही दिख रहा है, ये लो जवाब। आ रही बात समझ में? बिना कोई नियम कायदे कानून याद किए भी मेरा सेंटेंस सही हो रहा है, एक तो ये बात। लेकिन अब टीचर होने के नाते थोड़ी सी तो हेल्प करता हूं। देखो करते क्या, हाउ का हाउ रखा, इसने विल और यू और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म थी ना, तो वो क्या करेगा, हाउ के बाद वो इंटेरोगेटिव था ना, तो जैसा एक्टिव वैसा पैसिव, विल का विल रखा और फिर सब्जेक्ट को लाया, फिर बी और वर्ब की कौन सी फॉर्म, थर्ड फॉर्म। ये आप सबको पता है, मैं बता चुका आपको कि मॉडल प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म रहती है तो उसे मॉडल प्लस बी और वर्ब की थर्ड फॉर्म में बदलते हैं। बनी बात, ये बन गया। वो क्वेश्चन मार्क वहां था, वही क्वेश्चन मार्क हम यहाँ पे लेके आ गए, क्या दिक्कत है, सब, सब सही जा रहा है। आगे बढ़ते हैं, कोई बात नहीं, कुछ भी टिक हो गया कोई फर्क नहीं पड़ता इसे। सी लॉक कर दीजिए सर। हाँ जी नाजरीन जी, सी को लॉक कर, सी को लॉक करवाया था कि मैं चेक करना चाहूंगा, सी को लॉक सही करवाया था, हाँ सही है, सी को सही लॉक करवाया आपने। The thieves escaped from the shop but a security guard saw them. देखो ये जो थीव, थीव से लेकर और शॉप तक का तो है ना एब्स्ट्रैक्ट फॉर्मेशन है, इसमें कोई चेंज नहीं करना आपने। आप आगे जाके मेन वर्ब देखो, मेन वर्ब है but a security guard saw, saw है वर्ब की सेकंड फॉर्म, और वर्ब की सेकंड फॉर्म है तो जैसा एक्टिव वैसा पैसिव। जो भी आपका आंसर होगा उसमें सा एस ए डब्ल्यू का क्या मिलने वाला है, वॉज और वर, और वर्ब की थर्ड फॉर्म ये मिलने वाली है, वॉज और वर और वर्ब की थर्ड फॉर्म मिलने वाली है। चेक कर लेते हैं कहां कहां है, इसमें मिल रही है मुझे भाई, the thieves escaped from the shop but they were seen. Check कर लेते हैं, क्या पता ये हो, लेकिन अगले भी तो देखें। The thieves escaped from the shop, भाई देखो हिंदी अर्थ बताता हूं, कईयों को हिंदी अर्थ समझ में नहीं आ रहा हो बाई चांस। The thieves जो चोर थे, एस्केप्ड भाग निकले, फ्रॉम द शॉप दुकान से, बट लेकिन अ सिक्योरिटी गार्ड, एक सिक्योरिटी गार्ड ने सा देम उनको देख लिया। अब देखो the thieves escaped from the shop but are seen, गया, इज एम आर का तो कोई खेल ही नहीं है, वर्ब, वर्ब की सेकंड फॉर्म है ना, तो वॉज और वर का खेल होगा। तो अगला देखते हैं, और कहां गया, कहां गया, ये देखो, the thieves escaped from the shop but a security guard had been, गया गया गया, क्यों क्यों गया, हैड बीन, मैं बता चुका ना, वर्ब की सेकंड फॉर्म है, कंफर्म बात है, वॉज और वर में जाएगी। अच्छा और क्या लिखा हुआ मैं वो पढ़ने की हिम्मत भी नहीं करूंगा पेपर देते समय तो विशेष तौर से, क्यों, मुझे अपना समय बचाना है और मैं अपना समय बचाऊंगा, आप अपना समय बचाएंगे, क्यों, आपको आगे बहुत सारे क्वेश्चन सही करने हैं, तो खाली एक ही क्वेश्चन पे थोड़ी दिमाग लगाएंगे सारा का सारा। मैं ये इस वीडियो की बात नहीं कर रहा, आप मेन एग्जाम दे रहे होगे उस दिन की बात कर रहा हूं। The shop escaped from the thieves, लो बताओ, जो दुकान थी वो भाग निकली चोरों से, हो सकता है क्या, मतलब। और पहले एक ये भी तो है ना, हेडबिन भी दे रखा है, ये भी गया, आंसर बचता है एक ही, the thieves escaped from the shop, ये तो वैसा का वैसा रहा, but they were seen, they, they plural था, वर कर दिया, प्लूरल के साथ आप वर लगाते हो, सिंगुलर के साथ वॉज लगाते हो, बाय ए सिक्योरिटी गार्ड, ये इसका आंसर हुआ। आगे बढ़ रहा हूं, एवरीवन कंसिडर्स एजुकेशन, फिर ब्रैकेट में टू भी लिखा हो, ए प्राइम नेसेसिटी। देखो हर कोई ये मानता है, कंसिडर गंभीरता से इस पे विचार करता है, मानता है, स्वीकार करता है, क्या कि जो शिक्षा है ना वो एक प्राइम नेसेसिटी है, सबसे जरूरी, प्राइम का मतलब सबसे मुख्य नेसेसिटी, जरूरत है। हर व्यक्ति के पास शिक्षा होनी चाहिए और अगर आपके पास शिक्षा है आपको कोई रोक नहीं सकता अपने सपने पूरे करने से। शिक्षा होना बहुत जरूरी है, आपके अर्निंग में भी और आपकी लिविंग में भी, हर जगह काम आती है शिक्षा। और शिक्षा का कोई दायरा नहीं होता, शिक्षा की कोई उम्र नहीं होती, हमेशा आप कुछ ना कुछ सीखते रहते हैं। ये डायलॉग कितनी बार सुना होगा आपने कि हमेशा इंसान जिंदगी भर कुछ ना कुछ सीखता रहता है। अब आप सोचो आप कितना सीख रहे हो। अब देखते हैं एवरीवन, ये मैं आपको एक बार लेक्चर में पहले बता भी चुका हूं कि एवरीवन वगैरह के साथ है ना हमेशा वर्ब सिंगुलर अप्लाई करी जाती है। तो देख लो एवरीवन के बाद कंसिडर आगे ऐसा लगा पड़ा है। अब ये कंफर्म बात है कि जो अपना जवाब होगा जैसा एक्टिव वैसा पैसिव, उसमें इज एम आर इनमें से कोई ना कोई एक प्रोग्राम तो कंफर्म। इज एम आर के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म चेक कर लेते हैं, है भाई इज कंसिडर्ड है, इसमें नहीं है, कैसे नहीं चला, इज बीइंग लगा पड़ा है, मैं विचार भी नहीं करूंगा। फिर इसमें देखते हैं दे आर कंसिडर, लो सवाल, सवाल ही पैदा नहीं था, आर और आर उसके बाद I N G लगा रखा है, जैसा एक्टिव वैसा पैसिव। ये मूल मंत्र कितनी बार बोल रहा हूं मैं, क्योंकि बार बार यूज हो रहा है। फिर इसमें एजुकेशन कंसीडर टू बी, मतलब ही नहीं भाई साहब, कहां इज एम आर दिखाई दे रहा है कहीं पे, कोई इज एम आर का नाम ही नहीं है, जिक्र ही नहीं हुआ इसमें। आंसर बना एक ही, एजुकेशन सिंगुलर था, सिंगुलर के साथ इज लगा, इज के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म लगी, टू बी होना, टू बी का मतलब क्या होता है होना, कि शिक्षा, हर कोई ये मानता है कि शिक्षा को होना चाहिए, सबसे मुख्य जरूरत, शिक्षा सबसे प्रमुखता पे होनी चाहिए हर किसी के, ठीक है। तो ये इसका आंसर होगा प्राइम नेसेसिटी। आगे बढ़ते हैं, ट्वेंटी का ए बता रहे हैं अभी, ठीक है ना, ठाकुर सोबरन सिंह जी, पंकज जी, पूजा जी, नर्मदा जी, शुभम जी, पूनम जी, अंकिता जी, सब के ये कई बी बता रहे हैं पूनम जी, ना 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 ना, बीइंग का कोई रोल नहीं है, विचार करें। D is the answer of twenty, D is the answer of twenty, कौन बोल गया ये? नहीं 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 नहीं, जवाब नाजरीन जी नहीं है, ये लोक नहीं करूंगा मैं, गलत हो गया।
Please post this letter, passive बनाना है भाई साहब, प्लीज पोस्ट दिस लेटर। देखो ये किससे बनेंगे, अगर प्लीज और काइंडली शब्द का यूज करा गया है तो रिक्वेस्ट का मसला चल रहा है, यू आर रिक्वेस्टेड से बनेंगे। यू आर रिक्वेस्टेड का ऑप्शन ही एक ही दिखाई दे रहा है, ये नहीं है, ये नहीं है, ये भी नहीं है, पर फिर भी विचार जरूर कर लेते हैं। इसमें दिया may plus be plus verb की थर्ड फॉर्म भी, ये लेटर है ना जो पोस्टेड किया जाना चाहिए, काश पोस्टेड हो ये ना। अच्छा दिस लेटर मस्ट बी, ये मस्ट मॉडल का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, क्योंकि ऑब्लिगेशन कंपल्सन आपके ऊपर कोई अनिवार्यता या बाध्यता थोड़ी ना है, वो तो रिक्वेस्ट कर रहा है, ये गया। और दिस लेटर में भी, ये तो वही वही बात होगी। अच्छा फिर बाद में प्लीज और लगा रहा है तो ये वैसे ही गलत है। तो यू आर रिक्वेस्टेड, आर के बाद वो आपकी थर्ड फॉर्म आ रही है और बाकी पूरा का पूरा क्लोज वैसा का वैसा रखा जाता है, पूरा का पूरा क्लोज, पूरा पूरा सेंटेंस वैसा वैसा। ट्वेंटी वन में आ गया सी, एकदम सही जवाब है। बाकी जो जो बच्चे बता रहे हैं, महेश जी बता रहे हैं, पूनम जी, शुभम जी, अलका जी, निखिल, सब अपना जवाब सही दे रहे हैं, बहुत बढ़िया। आगे देखते हैं, I am surprised at her decision. ठीक है भाई, देखो इजेमार के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लगी पड़ी है। अच्छा इजेमार के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लगी पड़ी है तो ये बेटा पहले ही कह रहा है कि एक्टिव बनाओ, पैसिव तो दिया पड़ा है, आपसे एक्टिव बनवा रहा है। तो एक साथ साथ एक एक दो चीजें सिखा सिखा देता हूं आपको। देखो एक तो होता है V E X E D, vexed, vexed के साथ एट आता है, जैसे यहाँ पे सरप्राइज्ड के साथ एट आता है ना, याद रखिएगा सरप्राइज्ड के साथ एट प्रेपोजिशन आती है, ऐसे ही वेक्स्ड के साथ एट आती है। एक होता है डिसअपॉइंटेड, क्या होता है डिसअपॉइंटेड, डिसअपॉइंटेड के साथ भी एट आता है। एक होता है इंप्रेस्ड, एक क्या होता है इंप्रेस्ड, इंप्रेस्ड के साथ विद प्रेपोजिशन आता है। आप हमेशा बाई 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 प्रेपोजिशन लगाते हो ना, हमेशा बाई नहीं आता, बहुत सारी ऐसी कंडीशन बनती है जहां पे ये ऐसे भी होता है। अच्छा और देख लेते हैं अपने कोई और नया प्रोग्राम आ जाए, जैसे K N O W N, known, known के साथ एट, सॉरी नॉन के साथ टू प्रेपोजिशन आता है। इसको उड़ाई देता हूं, कहीं कोई लिख ही ले, ओहो ज्यादा ऊपर नीचे हो गया। इंप्रेस्ड, इसको वापस सही कर देता हूं, इंप्रेस्ड के साथ विद, ठीक है ना, और नॉन के साथ है, नॉन के साथ आती है प्रेपोजिशन टू। ये छोटी छोटी बातें हैं जो ध्यान रखने हैं आपने। कंटेन यहाँ पे लिख देता हूँ, C O N T A I N E D, contained, contained के साथ प्रेपोजिशन कौन सी आती है, इन प्रेपोजिशन आती है, ठीक है ना। ऐसी छोटी छोटी बातें हैं, ठीक है ना। सेटिस्फाइड, सेटिस्फाइड, सेटिस्फाइड के साथ विद प्रेपोजिशन आता है, सेटिस्फाइड के साथ with. Endowed, E N D O W E D, endowed, endowed के बाद विद प्रेपोजिशन आता है। एंडोर्ड का मतलब क्या होता है, प्रतिभावान। क्या होता है, प्रतिभावान, जिसमें कई सारी प्रतिभाएं छिपी रहती हैं, प्रतिभावान। इन सबके साथ ये ये प्रेपोजिशन आती है। अब देखो सरप्राइज्ड के साथ एट आता है। शॉक्ड लिख देता हूं, S H O C K E D, shocked हो गया, अमेज्ड हो गया, एक यहां लिख देता हूं startled, S T A R T L E D, startled, इन सब के साथ कौन सी प्रेपोजिशन आती है? एट आती है। ऐसी ये सरप्राइज्ड के साथ भी एट आती है। तो अमेज्ड, शॉक्ड, स्टार्टल्ड, इन सब के अर्थ एक जैसे होते हैं लगभग। अचंभित हो जाना, ठीक है ना, शॉक्ड हो जाना, अचंभित हो जाना, आश्चर्यचकित हो जाना। अब देखो I am surprised, confirm बात है, जो आपका जवाब होगा ना वो सिंपल प्रेजेंट में होने वाला है। कैसे पता चला? जैसा एक्टिव वैसा पैसिव। इससे इज एम आर के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म है। Is a surprise to me, मतलब ही नहीं। Her decision is surprising, ING लग गया, मतलब ही नहीं है। हर डिसीजन सरप्राइज वर्ब की सेकंड फॉर्म लग गई, मतलब ही नहीं है। हर डिसीजन सिंगुलर था, सरप्राइज के साथ सरप्राइजेज हो गया, जवाब सही हो गया। ये लो जवाब। 22 में डी बता रहे हैं, बिल्कुल सही बता रहे हैं भाई। 22 में कहीं सी बता रहे हैं, सी वाले भाई यो ध्यान रखो, नहीं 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 अंकिता जी सी नहीं होगा। एंडोर्ड विद सिंगिंग, बिल्कुल। अच्छा शुभम जी शायद गाना पसंद है इनको। हर डिसीजन सरप्राइजेज मी, अरे दोस्त मेरे सरप्राइजेज मी, अच्छा आंसर दिया क्या, बिल्कुल सही दे रहे हो भाई। आगे बढ़ते हैं। The principal read the report, principal ने रिपोर्ट को पढ़ा। अब एक बात सोचना, थोड़ा सा विचार करना, ये जो आर ई ए डी लिखा हुआ है ना, ये वर्ब की सेकंड फॉर्म है। अगर ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होती, सिंपल प्रेजेंट टेंस होता, तो उसमें रीड के आगे एस लगा होता, तो इसका मतलब वो वर्ब की सेकंड फॉर्म है। तो जैसा एक्टिव वैसा पैसिव, और जैसा एक्टिव वैसा पैसिव है, तो आंसर में अपने को ढूंढना क्या है, वॉज और वर और वर्ब की थर्ड फॉर्म। इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, कईयों को दिख रहा होगा, लेकिन आगे ये भी तो देखो, ये भी लिखा हुआ है, इसमें नहीं है क्योंकि विल लिखा हुआ है। आंसर एक ही बच्चा है, वो है the report was, report singular है, वॉज लगा, रेड, इसको है ना स्पेलिंग सी सही रहती है, स्पेलिंग सही रहती है। आ, अब देखो आप ये ध्यान रखना, स्पेलिंग तो सही है, लेकिन स्पेलिंग का जो प्रोनाउंसिएशन है ना वो क्या रहता है, रीड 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 तो है ही, लेकिन इसको बोला जाता है रीड रेड रेड, ये रहेगा, ये ध्यान रखिएगा। तो the report was read by the principal, ये इसका। अच्छा प्रिंसिपल की स्पेलिंग थोड़ी सी ध्यान रखना, क्या लिखी हुई है, प्रिंसिपल पी ए एल, ये तो जो मुखिया होता है उसको बोलते हैं, और एक होती है पी एल ई वाली भी, उसको क्या बोलते हैं आप, सिद्धांत बोलते हो। वो क्या होती है, सिद्धांत। वो पी एल ई होता है, ये पी ए एल है। ये थोड़ी सी छोटी सी बात है, ध्यान रखिएगा। कुल मिला के ये आपका सेंटेंस है, ये इसका आंसर है। आगे बढ़ रहे हैं। Why did your brother scold you, why did your brother scold you, तुम्हारे भाई ने तुम्हें डांट क्यों लगाई। स्कोल्ड, स्कोल्ड का मतलब क्या होता है, डांट लगाना, डांट फटकार लगाना, ये इसका अर्थ हुआ। अब आप सोचो, why did your brother scold you, अब देखो डब्ल्यू एच से शुरू हो रहा है ना, तो आंसर तो कंफर्म बात है डब्ल्यू एच से शुरू होगा। तो लेकिन देखा हमने कि चारों ही ऑप्शन डब्ल्यू एच डब्ल्यू एच से चल रहे हैं। ओहो बहुत बढ़िया। उसने लिखा डिड, उसने लिखा डिड, तो जैसा एक्टिव वैसा पैसिव। हम भी डिड तो नहीं लिख सकते, लेकिन ये तो कंफर्म बात है ना, कोई ना कोई हेल्पिंग वर्ब तो लेके ही आएंगे। और कोई ना कोई हेल्पिंग वर्ब अगर लेके आएंगे तो वो हेल्पिंग वर्ब कौन सी होगी? डिड के बाद अगर उधर उसने वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लिखी है तो आंसर में अपने पास होना चाहिए वॉज या फिर वर। देखते हैं भाई, आप सोच रहे हो कि सर वर आ तो गया, लेकिन बेटा पहले यू आ गया, गया, जैसा एक्टिव वैसा पैसिव। उसने डब्ल्यू एच के बाद सीधा डिड को लिखा है, आप डब्ल्यू एच के बाद सीधा वॉज या वर को रखेंगे। और चेक कर लेते हैं, वाई वर हो सकता है, वाई योर ब्रदर गया, वाई डिड गया, इसमें डिड ही दोबारा आ गया, इसमें योर आ गया, गए। अब आंसर बच्चा एक ही और वो है ये, लेकिन चेक कर लेते हैं कैसे बना। वाई ठीक है, वर यू, यू प्लूरल है तो इसने वर रखा। अगर यहां यू की जगह पे ही होता, शी होता, कोई एक वचन सिंगुलर होता तो वो वॉज भी कर सकता था, ठीक है। तो why were you scolded by your brother, तुम्हें अपने भाई के द्वारा डांट क्यों लगाई गई। स्कोल्ड का मतलब क्या होता है? डांटना, फटकारना, ठीक है। आगे चलते हैं। एप्पल ऑफ डिस्कॉर्ड, ये लो जनाब, बीच में मैं लेके आ गया ईडियम्स। कई बच्चे अरे ये क्या आ गया एकदम से बीच में, ईडियम्स की, की तो क्लासेस साथ साथ सीख रहे थे ना। कई बच्चे हो सकता है कि वो किससे थोड़ा सा बोर हो गए हो, एक्टिव पैसिव करते करते बोर हो गए हो, तो अब बीच में बात कर लेते हैं कुछ ईडियम्स की, इनको याद कर लेते हैं भाई, ईडियम्स भी तो याद करने जरूरी है ना। तो देखो आप पहला ही, कल कुछ ईडियम तो कल याद किए थे, आज और नहीं कर लेते हैं। और कल वाले रिकॉल किए हैं कि नहीं किए? मेरे यूपी के साथियों, घर पे बैठे रहते हो पूरे दिन, थोड़ी मेहनत किया करो, ठीक है ना। Apple of discord, root cause of fight, झगड़े की जड़, झगड़े की जो मेन जड़ होती है ना उसको बोलते हैं एप्पल ऑफ डिस्कॉर्ड। देखो आप यूं मान के चलिए, डॉक्टर कई बार कहते हैं ना, an apple a day keeps the doctor away, कि अगर आप रोज एक सेब खा लेते हो तो डॉक्टर दूर रहेगा, आपके पास नहीं आएगा। अब बेसिकली आप रोज सुबह उठ के और खर्चा कर भी लेते हो, एक सेब रोज खा भी लेते हो, पर आजकल तो आपने देखा होगा, सुना होगा, इधर उधर पढ़ा होगा कि एप्पल्स और ये जो भी आप फ्रूट्स लेके आते हैं इनमें भी पता नहीं वो क्या इंजेक्शन विंजेक्शन लगा के गड़बड़ करके रहते हैं। पर फिर भी उस बात पे तो छोड़ो, अपने तो इस पे फोकस रखते हैं कि जितने भी डॉक्टर्स हैं और जितने भी जो मर-, मरीज हैं ना, इनके बीच में झगड़े का मेन कारण क्या पता है आपको? कि एक मरीज एक डॉक्टर के साथ झगड़ा इस बात पे करा कि साहब मैं तो रोज सेब खाया करता था, है ना, और फिर भी मेरी तबीयत खराब हो रही है, फिर भी आप मुझे दवाइयां दे रहे हो, इसका मतलब नहीं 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 सर, आप जानबूझ के मुझे दवाइयां दे रहे हो। एप्पल ऑफ डिस्कॉर्ड, सेब है झगड़े का कारण, यूं मान लो। स्टोरी बना रहा हूं, याद रखिएगा, मैं तो स्टोरी बनाकर आसान तरीके से आपके सामने रखने की कोशिश करता हूं, लॉजिकल तरीके से, कहानियों के माध्यम, निमोनिक्स बोलते हैं इनको इंग्लिश में। मैं निमोनिक्स के थ्रू या इसलिए रख रहा हूं ताकि आपके लिए थोड़ी सी क्लास जो है ना वो आसान रहे। तो एप्पल ऑफ डिस्कॉर्ड, सेब जो है, सेब जो है वो किसका कारण है? झगड़े का कारण है। अब ये देखो, ये अपने पास एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल पे बहुत फोकस करना है भाई साहब। कारण है क्योंकि एग्जाम्पल पे जब हम फोकस करते हैं तो टेंस सीखते हैं, प्रेपोजिशन का कोई पार्ट सीखते हैं, कोई एक्टिव पैसिव का खेल समझ जाएंगे। Kashmir has been, Kashmir has been, been कोई आपसे पूछ ले कि बीन यहां पर क्या है, याद रखिएगा बीन यहां पर मेन वर्ब का काम कर रहा है। मेरा ये इडियम्स है ना, इनमें मेन फोकस एग्जाम्पल पर भी रहता है। कारण क्योंकि इनमें कई बार कई कई सारी टेक्निक आती हैं, ठीक है ना।
अब देखिए आप आगे चलें, Kashmir has been an apple of discord, Kashmir जो है ना वो रहा है an apple of discord, apple of discord झगड़े का कारण रहा है हमेशा से, बिटवीन किसके बीच में, इंडिया एंड पाकिस्तान, भारत और पाकिस्तान के बीच में कश्मीर हमेशा झगड़े का कारण रहा है, हैज बीन, ठीक है ना, हमेशा से रहा है और अभी भी रहा ही हुआ है, ठीक है ना। हैज के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म लगी है, ध्यान रखिएगा, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है। कौन सा टेंस है, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है। बीन, बीन यहाँ पे हिंदी अर्थ क्या दे रहा है, होना, बीन का मतलब क्या होता है, होना। आगे बढ़ रहा हूं। Wild goose chase, a search that is completely futile. Futile meaning याद कर लेना, फ्यूटाइल का मतलब होता है निरर्थक, व्यर्थ, जिसका कोई औचित्य नहीं, कोई मतलब नहीं है, बिना मतलब की। तो वाइल्ड गूज चेज, गूज है ना वैसे हंस को बोलते हैं, किसको बोलते हैं, हंस को। अच्छा, आपने कभी कोई हंस को हिंसा करते हुए देखा है? हंस तो बहुत ही शांति प्रिय होता है, आप यूं याद कर लीजिए, हंस क्या होता है, शांति प्रिय होता है। अच्छा, आप क्या कर चेज कर रहे हो, पीछा कर रहे हो, ढूँढने निकले हो, पीछा करने निकले हो, किसका, एक जंगली हंस को ढूँढने के लिए निकले हो। आपको लगता है आपको कभी मिलेगा? सवाल ही पैदा नहीं होता। जब हंस जंगली होता ही नहीं है, वाइल्ड होता ही नहीं, आप उसको ढूंढ कहां से लोगे? मतलब आप कैसी दिशा में जा रहे हो, किस चीज को ढूँढने की कोशिश कर रहे हो जो व्यर्थ है, जिसका कोई औचित्य नहीं है। तो a search that is completely futile, एक ऐसी सर्च, एक ऐसा आपकी खोज जो क्या है, बिल्कुल निरर्थक है, व्यर्थ है। अब ये अपने पास एक एग्जांपल है, searching for a true love. लो बताओ, searching for a true love, searching for a true love, सच्चे प्यार की तलाश करना, is a wild goose chase. ये इज है ना जो किसके लिए लगा है, ये पूरे के पूरे, ये यहां से लेकर और यहां तक, ये आपका सब्जेक्ट सिंगुलर था, सिंगुलर था तो ये इज जो यहाँ पे लिखा हुआ है ये मेन वर्ब का काम कर रहा है। ये क्या है, main verb. Searching for a true love is a wild goose chase, सच्चे प्यार की तलाश करना क्या है, निरर्थक है, मतलब मिलेगा ही नहीं। ऐसे ऐसा होता नहीं, मिल जाता कईयों को तो, लेकिन अपने आगे बढ़ते। To cast pearls before swine, to cast pearls before swine. देखो स्वाइन का मतलब क्या होता है, सुअर। स्वाइन का मतलब, जैसे स्वाइन फ्लू आया था ना, तो स्वाइन का मतलब तो होता है सुअर, और कास्ट का मतलब होता है बिछा देना, रख देना, सजा देना, ठीक है ना, कास्ट कर देना, सामने रख देना, बिछा देना। पर्ल्स का मतलब क्या होता है, मोती। अगर आप किसी सुअर के सामने मोती बिछा देते हो तो कोई मतलब है क्या इस बात का? मतलब to offer something valuable who doesn't know its value. भैंस के आगे बीन बजाना, भैंस के आगे बीन बजाना मतलब किसी व्यक्ति, ऐसे व्यक्ति के सामने आप कोई ढंग की, काम की, इंपॉर्टेंट कोई भी लॉजिकल बात करते हो जिसको कुछ भी नहीं पता उसके बारे में, जिसको पता ही नहीं है कि वो क्या सीख रहा है, क्या समझाया जा रहा है। कई बच्चे मैंने देखे हैं जिनको बहुत अच्छी चीज भी सिखाई जाती है, बहुत अच्छी बात बताई जाती है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, लेकिन उनकी राम कहानी कोई और ही चलती रहती है। मैंने खूब देखे, कमेंट्स में भी दिख रहे हैं मुझे कई ऐसे जो एक अलग ही लेवल पे जा रखे, चांद पे पहुंचे हुए हैं वो, ठीक है ना। लेकिन कोई बात नहीं, लेकिन जो पढ़ रहे हैं उनका तो भला हो रहा है और उनका तो कंफर्म भला होगा। उत्कर्ष अपनी तरफ से मेहनत कर रहा है, मैं नरेश उपाध्याय अपनी तरफ से मेहनत कर रहा हूं, मेरे बच्चे जो वहां सामने पढ़ रहे हैं वो अपनी मेहनत कर रहे हैं, कुछ की मेहनत वाइल्ड गूज चेज चल रही है, मतलब निरर्थक प्रयास चल रहे हैं, कोई बात नहीं। To cast pearls before swine, तो मैं मान लेता हूं कि ये बात ऐसे ही हो गई कि भैंस के आगे बीन बजाना। टू कास्ट, अगर आप किसी सुअर के सामने अगर मोती रखेंगे उस सुअर को पता है कि कितना कीमती मोती है? नहीं, उसको नहीं पता, इसके बारे में कोई आइडिया नहीं है। सेंटेंस देखते हैं आप, है ना, ये एडीएम साथ साथ मैं स्टोरी बना रहा हूँ, ये रिलेट करते जाना, स्टोरी को याद करते जाना, और कितनी भी अच्छी स्टोरी हो आपको चाहे कितनी भी इंटरेस्टिंग लगे, अगर आपने रिकॉल नहीं करा दोबारा से तो भूल जाओगे। मैं पहले बता रहा हूं आपको, रिकॉल जरूर करते रहिए। Giving sermons to a bibulous is just like casting pearls before swine. Meaning आया बहुत प्यारा, बहुत अच्छा। बिबुलस, बिबुलस का मतलब होता है शराबी। बिबुलस का मतलब क्या होता है? शराबी, ठीक है ना। एक और मीनिंग आपको बताता हूं, एक होता है बिब्लियोफाइल। बिब्लियोफाइल, बिब्लियोफाइल का मतलब क्या होता है? पुस्तक प्रेमी। पुस्तक प्रेमी, जो किताबों से प्रेम करता है, प्यार करता है। फाइल वर्ड जिसके साथ आ जाता है ना, ये रूट वर्ड होते हैं कुछ। फाइल वर्ड जिसके साथ आ जाता है वो प्रेम से रिलेटेड होता है, प्यार करना, पसंद करना। तो बिब्लियो, बिब्लियो का मतलब क्या होता है? पुस्तक प्रेमी। अच्छा, एक बिबुलस जो बड़बोला होता है ना, उसको भी बिब्लू बोलते हैं, बिब्लियोस। तो बिब्लियो मतलब जो बड़बोला। अब कई बार होता है ना, आदमी शराब पीने के बाद बहुत बड़बड़ करता रहता है, ऐसे याद कर लो। गिविंग सरमन्स, सरमन्स का मतलब क्या होता है? उपदेश। क्या होता है? उपदेश। आप उपदेश देते हो, गिविंग सरमन, उपदेश देना टू अ बिबुलस, एक शराबी को, is just like casting pearls before swine. बिल्कुल किस तरीके से है कि आप भैंस के आगे बीन बजा रहे हो, अरे भाई उसको क्या पता, उसको क्या पता। अलका जी कह रहे हैं आज उनके लगभग सारे क्वेश्चन सही हुए हैं, कल थोड़े बहुत गलत थे, कोई बात नहीं, वेल डन, और आगे भी आपके क्वेश्चन ऐसे ही सही होते जाएंगे। सर बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद, ये भी अमित जी बिल्कुल सही कह रहे हैं। अल्कोहलिक शराबी, बिल्कुल अल्कोहलिक, पंकज जी कह रहे हैं अल्कोहलिक, बिल्कुल शराबी को बोलते हैं। गुड मॉर्निंग सर, बिल्कुल गुड मॉर्निंग, ये सही बात है भाई। शाम भले ही हो रखी हो, लेकिन जब हम कुछ सीखते हैं नया तो good morning much better answer. आगे बढ़ रहा हूं, है ना, ये ध्यान रखिएगा आप थोड़ा सा, आगे बढ़ रहा हूं। वी आवर्स, देखो मीनिंग याद करेंगे। Wee hours, early hours of the day या मॉर्निंग, पोप फटने से पहले का समय, जिसको ब्रह्म मुहूर्त का समय भी कहा जाता है ना। सूरज उगने से पहले अगर आप उठते हो, याद रखिए, अगर जल्दी आप उठते हैं, मुझे नहीं पता आप में से कितने उठते होंगे, लेकिन अगर जल्दी उठते हैं आप ब्रह्म मुहूर्त के समय, आपके माता पिता, आपके बुजुर्ग घर पे कहते होंगे, आपके टीचर्स आपसे बोलते होंगे सुबह सुबह जल्दी उठना चाहिए, ठीक है ना। तो जल्दी जो उठते हैं, कहने का मतलब वी आवर्स। एक बात अब देखो, पहले याद करना है ये ईडियम बहुत आसान है, मैं करवाता हूं आपको ये याद। वी आवर्स, देखो वी का क्या मतलब होता है? वी का मतलब होता है हम, हम। और अब आप जब सुबह सुबह उठते हो, मान लीजिए सूरज के उगने से पहले अगर आप उठे हुए हैं, चार बजे अगर आप उठ के पढ़ाई कर रहे हैं, पांच बजे उठ के पढ़ाई कर रहे हैं, उस समय पे आपको डिस्टर्ब करने वाला कोई होता है क्या? नहीं होता। वी का मतलब हम, वो हमारा समय है। लेकिन जैसे ही सूरज उगेगा, दिन बढ़ना शुरू होगा, वैसे ही अब आपका समय नहीं रहा। हर कोई व्यक्ति आपको आकर आपको अलग अलग काम सौंपने शुरू कर देगा। फॉर एग्जाम्पल आपकी कोचिंग का समय हो गया, आपको वहां जाना पड़ेगा, आपके स्कूल कॉलेज का समय होगा, आपको वहां जाना पड़ेगा, माता पिता ने कोई काम सौंपा वो करना पड़ेगा, अलग अलग कई तरीके के काम करने पड़ते हैं। We are, वो वी के नहीं है, वी का मतलब हमारे काम नहीं है वो, वो और लोगों के लिए काम हमने करने पड़ते हैं। लेकिन अगर आप सुबह चार बजे उठकर पढ़ाई कर रहे हो, वो वी आवर्स हमारा समय है। हमारा समय का मतलब वो समय हमसे कोई छीन नहीं सकता। बिल्कुल साइलेंस रहती है ना, बहुत शांति रहती है और अच्छी हवाएं चलती है ठंडी, और पॉजिटिविटी आती है दिमाग में, सो अलग। अब देखो early hours of the day या मॉर्निंग, पो फटने से पहले के समय को इंग्लिश में किस ईडियम के नाम से जाना था? We hours. हमारे घंटे हैं भाई साहब, वो शुरू के दो तीन घंटे जब आप उठ के पढ़ाई करते हो वो हमारे घंटे हैं सर, ठीक है ना। तो आगे देखते हैं, ये अपने पास एग्जाम्पल है। Successful people finish, successful people plural है ना, प्लूरल के साथ वर्ब की कौन सी फॉर्म आई है? फर्स्ट फॉर्म आई है, प्लूरल फॉर्मेशन आई है। तो सक्सेसफुल पीपल जो वो फिनिश, वो खत्म करते हैं, समाप्त करते हैं देयर मोस्ट इंपॉर्टेंट टास्क, अपना सबसे मुख्य काम ड्यूरिंग द वी आवर्स, पो फटने से पहले पहले वो अपना काम निपटा लेते हैं। मैंने देखे हैं, मैं खुद पर्सनली ऐसे कई लोगों को जानता हूँ, सुबह जल्दी उठकर वो अपना सबसे इंपॉर्टेंट काम पहले कंप्लीट करे बैठे रहते हैं, बाद में पूरा दिन उनके पास चौबीस घंटे हैं, आपके पास भी, मेरे पास भी, सबके पास ही, लेकिन उन चौबीस घंटों को अड़तालीस आवर्स बनाना वो भी हमारे हाथ में है, कैसे होता है, ठीक है। नींद भी आती है इसी टाइम सर, बिल्कुल सही कह रहे हो, नींद भी इसी टाइम आएगी। किक द बकेट, याद करें euphemistic term for to die, निधन होना। किक द बकेट, देखो यूफेमिस्टिक का क्या मतलब होता है, किसी भी भाषा को थोड़ा आसान बना देना, ठीक है ना, सरल शब्दों में, सरल शब्द कह सकते हो आप, आसान भाषा में, ठीक है ना, हल्के शब्दों में, ठीक है ना, जिससे सामने वाले को बुरा न लगे। आपको एक मीनिंग याद कराता हूँ, आपने कई बार मूवीज में, कोई टीवी सीरियल वगैरह में आप सुनते हैं ना, जैसे कोई डॉक्टर, किसी की मौत हो जाती है हॉस्पिटल में, फिर डॉक्टर आके बाहर बोलते हैं ना, ही इज नो मोर, ठीक है ना, या फिर यूं बोलते हैं वो हम उन्हें बचा नहीं पाए, या वो अब नहीं रहे। कभी ये बोलते हैं वो मर गया, कभी ऐसे शब्दों का यूज करता है कि नहीं, क्योंकि ऐसे शब्द जो होते हैं तीखे होते हैं, चुभते हैं। बात तो यही हुई है, लेकिन फिर भी इनको बोलने का तरीका उनका थोड़ा डिफरेंट होता है, इनको बोलते हैं यूफेमिस्टिक, ठीक है ना। ऐसे शब्द, हल्के शब्द जिनमें सामने वाले के पास सच्चाई भी पहुंच जाए, ठीक है ना, और उसको इतना बुरा भी नहीं लगे। जैसे उसने बोला I am sorry he is no more, मुझे माफ करना वो नहीं है, ये शब्द होते हैं यूफेमिस्टिक। अब सुनो, किक द बकेट, इस ईडियम का अर्थ क्या है? निधन होना। ये यूफेमिस्टिक टर्म है जो यूज करी जाती है निधन होने के लिए। देखो आई वांट, ये सेंटेंस अपने पास एग्जांपल है, I want to see all my children, मैं अपने सभी बच्चों को देखना चाहता हूं, मैरिड, शादी, शादीशुदा देखना चाहता है वो, before I kick the bucket, किससे पहले कि मैं मेरे मरने से पहले मेरे सारे बच्चों की शादी होते देखना चाहता हूं। कई बार घर में होते हैं ना बड़े बुजुर्ग, उनके बारे में कह रही है, कही जा रही है बात। अब देखो यहाँ याद करना आपने किक द बकेट, अब यूं याद रख के चलो आप, बकेट का मतलब देखो व्यक्ति को दो बार स्नान करवाए जाते हैं ना, एक बार तो जन्म होता है तब स्नान करवाया, फिर एक अंतिम स्नान होता है उसका, अंतिम स्नान मरने के बाद अंतिम स्नान करवाया जाता है उनको, और फिर उनका अंतिम संस्कार किया जाता है। मैं आपको याद करवाने की कोशिश कर रहा हूं, मैंने अंतिम स्नान में वो बकेट को क्या मार दे, किक, किक का मतलब यूं लात मारे, आपको स्क्रीन पे दिखाई नहीं दे, मैं किक मार ही रहा हूं सच में, किक मारी उन्होंने, और बकेट का मतलब बाल्टी, बाल्टी जो बकेट होते हैं ना उसको बाल्टी को आपने लात मारी कि आज के बाद इस बाल्टी में अभी वो नहीं नहाएंगे, ये इनका अंतिम स्नान था, मतलब उनका क्या हो चुका है, निधन हो गया है। ये मैंने याद करने की ट्रिक बताई है खाली आपको, ठीक है ना। आप इनको लॉजिक से जोड़ना मत शुरू कर दीजिएगा, मैं आपको याद करने की छोटी छोटी ट्रिक्स बता रहा हूं ताकि ये ईडियम याद हो आपको। आगे बढ़ रहा हूं, अ बर्ड्स आई व्यू, एक बर्ड्स आई व्यू, देखो a view from a very high place, a cursory glance. Glance का मतलब भी क्या होता है, ग्लैंस को बोलते हैं निगाहें डालना, किसी पे दृष्टि डालना, सरसरी निगाहें डालना। कई बार होता है ना, आप अपने एग्जाम देने जाते हो और टाइम नहीं बचा और आप फटाफट से सरसरी निगाहों से कि यार ये इसमें अच्छा ये पॉइंट पॉइंट पढ़ लिए। बेसिकली ये ग्रेजुएशन में ज्यादातर देखा है बच्चे क्या पॉइंट पॉइंट पढ़ लेते हैं और बस उसको पॉइंट पता चल जाए, अच्छा राजनीतिक कारण, भाई साहब दो तीन पांच पन्ने भरेगा वो राजनीतिक कारण पे, सामाजिक कारण दो तीन पांच पन्ने भर देगा वो, ठीक है ना। कई बार आप ये ऐसे पढ़ के जाते हो ना पॉलिटिकल साइंस में या अपने सोशियोलॉजी में, ऐसे किसी सब्जेक्ट में पढ़ के जाते हो आप, जहां पे आपको क्या है पॉइंट पॉइंट पढ़ते हैं आप, सरसरी निगाहें डालते हो। ए बर्ड्स आई व्यू, पक्षी होता है आसमान के ऊपर, जैसे बाज होता है ना, सरसरी निगाहों से देखता रहता है कि कहाँ उसका शिकार है, तो बाज की तरह हर एक स्टूडेंट को बाज होना चाहिए, उसकी निगाहें, उसका लक्ष्य एक होना चाहिए कि मुझे उसे अचीव करना है, ठीक है ना। आपके पास अगर आपका लक्ष्य कंफर्म बात है, सिलेक्शन पक्का, चुटकियों में आपका सिलेक्शन पक्का होना तो चाहिए ना, आपका लक्ष्य का आपको पता तो होना चाहिए करना क्या चाहते हो। कहीं तो ये नहीं पता अभी तक, कई रातों रात तो बिजनेसमैन बने बैठे रहते हैं कि बिजनेस करेंगे, कई सरकारी नौकरी के दिन चार दिन सपने देखते हैं, पांचवें दिन फिर भूल गए, यूं कर चलता रहता है, अलग अलग खेल है सबका। तो बर्ड्स आई व्यू, पक्षी की आंखों का व्यू लेना है आपने, पक्षी की तरह देखना है आपको, आपका निशाना बिल्कुल क्लियर रहना चाहिए। तो अपने अपने पास एक एग्जाम्पल है, today's article published in the Hindu, आज का जो आर्टिकल है जो पब्लिश्ड हुआ, जो छपा किसमें, in the Hindu, the Hindu newspaper में। द हिंदू न्यूज़पेपर के बारे में सुना होगा आपने। गिव्स, वो क्या देता है, देखो टुडेज आर्टिकल, ये सिंगुलर था, सिंगुलर था तो आपकी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस और एस लग रहा है। और टुडेज आर्टिकल पब्लिश्ड जो छपा in the Hindu newspaper, the Hindu newspaper में छपा, गिव्स वो देता है a bird's eye view of Mahatma Gandhi, Mahatma Gandhi के बारे में सरसरी निगाह, मतलब महात्मा गांधी के जीवन में उन्होंने क्या क्या किया, कैसे कैसे करा, देश में क्या सहयोग करा उन्होंने, उसके बारे में एक ओवरव्यू देता है वो, इसे बोलते हैं। सर वन वर्ड सब्सटीट्यूशन भी आता है, बिल्कुल सब करवाएंगे। ग्रेजुएशन बस पॉइंट से एग्जाम दे देना, हमने पढ़ना सही है यार, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, सबको नमस्कार है भाई, पढ़ते हैं दौड़ाकर, बिल्कुल बहुत बढ़िया भाई, सब पढ़ते रहो आप, खींचे रखो काम को, बिल्कुल वन, वन वर्ड सब्सटीट्यूशन भी करवाऊंगा आपको, बेफिक्र है, सब नंबर आएगा। अभी ईडियम का चल रहा है, फिर सिनोनिम्स, एंटोनिम्स, वन वर्ड्स, हर एक चीज आएगी आपके पढ़ाने के हिसाब किताब से। सर मुझे तो चश्मा लगा है ऐसे तो दिख, अच्छा वो तो मेरे भी लगा है भाई, इससे क्या फर्क पड़ता है। अ कर्टेन लेक्चर, ये मस्त है, ये मस्त आइडियम तुरंत याद होगा आपको। अ कर्टेन, देखो कर्टेन को है ना पर्दा भी बोलते हैं, कर्टेन को क्या बोलते हैं, पर्दे भी बोलते हैं। अ कर्टेन लेक्चर, पहले तो अर्थ देखो, रेप्रीमेंड, ये मीनिंग याद कर लो, ये रेप्रीमेंड मीनिंग याद कर लो। पीछे भी एक ऐसा मीनिंग आया था डांट फरका, डांट फटकार वाला, कौन सा वाला, scold, S C O L D, scold. Scold का सिनोनिम है, पर्यायवाची है। स्कोल्ड का मतलब डांट फटकार लगाना और रेप्रीमेंड, रेप्रीमेंड का मतलब डांट फटकार लगाना, दोनों मीनिंग याद कर लो। पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से ना रेप्रीमेंड वर्ड बहुत अच्छा है, पेपर में देखने को मिल सकता है reprimand. Reprimand of husband by his wife in private, अकेले में, देखो अकेले में पत्नी के द्वारा पति को दी जाने वाली डांट फटकार। कई बार पत्नी पति को साइड में लेके जाती है ना कि ये जो दोस्तों को लेके आए हो घर पे, इनके लिए जो खाना बनाना है पहले क्यों नहीं बताया गया, है ना। और मैं क्या, मैं, मैं नौकरानी हूँ इस घर की, मैं लगी रहूँगी क्या पूरे दिन इसी काम में लगी रहूँगी, मुझे और बहुत काम है। इस तरीके से डांट फटकार चल रही है। अच्छा, ये डांट फटकार बेसिकली जो आए उनके सामने नहीं देखकर, और निगाहों से भी कई बार डांट फटकार दे दी जाती है। कई बार माता पिता करते हैं ना, आँखों के इशारों से समझाते, चश्मा उतार के बताता हूँ, यूँ करके यूँ करके बोल देते हो, ठीक है, बच्चे को अपने आप पता चल जाता है कि गए आज तो नंबर लगेगा अपना। तो ऐसी पत्नी थोड़ा सा इशारों से समझा देती है पति को कि आओ तुम आज तुम्हें मैं बताती हूँ। ये वही वाली बात है। अ कर्टेन लेक्चर, कर्टेन का मतलब होता है पर्दा, पर्दे के पीछे जो लेक्चर दिया जाएगा हस्बैंड को, कर्टेन का मतलब पर्दा भी होता है, ध्यान रखिएगा। पर्दे के पीछे ले गई, इधर आओ, यहाँ आओ, अब बताओ, अब ये हो गया ना याद, बस ऐसे ईडियम है, ये ईडियम है, मुहावरा है, हो गया तुरंत याद। अपना सेंटेंस देख लेते हैं, एग्जांपल देख लेते हैं। If you come to home late, अगर आप घर पे आते हो लेट आते हो, एट नाइट रात को, देन बी रेडी, तो तैयार रहो, to listen a curtain lecture from your wife, तो तैयार रहो अपनी पत्नी से डांट फटकार सुनने के लिए। इफ के बाद सिंपल प्रेजेंट है तो अगले क्लोज के अंदर भी वो सिंपल प्रेजेंट और सिंपल फ्यूचर दो अप्लाई कर सकता था। टेंस में सिखाई थी मैंने आपको ये बात। यहाँ सिंपल प्रेजेंट क्यों अप्लाई हो रहा है? सिंपल प्रेजेंट इसलिए जो क्या है फैक्चुअल चीजें कोई हो सकती है ना कि अगर लेट आए हो तो पत्नी के द्वारा तो डांट मिलेगी मिलेगी, ये का बात तो कंफर्म है, तो इनको यूज करा जा सकता है। तो ये ध्यान रखिए भाई कर्टेन लेक्चर, ठीक है ना। अपनी मम्मी को बता देना कि मम्मी आप जो पापा को डांट लगाते हो ना वो <laughs> कर्टेन लेक्चर है, ठीक है। आगे चलते हैं। To rain cats and dogs, बहुत अच्छा इडियम है। To rain cats and dogs, rain very heavily, मूसलाधार बारिश होना। रेन कैट्स एंड डॉग्स याद करना है ना। देखो बहुत तेज बारिश होती है ना तो बिल्ली होते हैं, कुत्ते होते हैं, भागते हैं इधर उधर, क्योंकि पानी भर गया मान लीजिए गलियों में, ठीक है ना, तो बिल्ली कुत्ते सब छिप रहे हैं, सब भाग रहे हैं इधर उधर, क्योंकि बहुत ज्यादा पानी बह रहा है। ऐसे याद कर लो, ये स्टोरी बना ली हमने। एग्जाम्पल देखते हैं। द मैच वाज पोस्टपोन्ड, सबको एक्टिव पैसिव थोड़े बहुत आने लग गए, ये पैसिव है, सबको आते हैं ना, तो थोड़े बहुत एक्टिव पैसिव तो आते ही होंगे। ये क्या पैसिव, वॉज के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म किसी, किसी भी टेंस में आती है क्या? ना, ये पैसिव बना हुआ है, वॉज के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म पैसिव बना। The match was postponed as it was raining cats and dogs, क्योंकि इस एज का मतलब यहाँ पे क्या है, बिकॉज, बिकॉज है, क्योंकि है, क्योंकि the match was postponed, match को पोस्टपोन्ड किया गया। अच्छा, पोस्टपोन्ड का एक फ्रेजल वर्ब याद करवाता हूं भाई, याद ही आ गया मेरे एकदम दिमाग में है, called off, called, call off कह दो, मैंने तो वर्ब की सेकंड फॉर्म लिख दी। कॉल ऑफ का मतलब क्या होता है, पोस्टपोन करना, पोस्टपोन, स्थगित करना, याद करना, ये स्थगित करना, याद करना, ये फ्रेजल वर्ब होती है। ये क्या लिखी है मैंने, P H R A S A L V E R B, phrasal verb. ये फ्रेजल वर्ब छापी है मैंने, याद रखना आपके एग्जाम में फ्रेजल वर्ब्स आते हैं। मैं आगे आपको फ्रेजल वर्ब याद और भी करवाऊँगा, लेकिन एक आ रही है सामने तो क्यों ना पहले पढ़ लिया जाए फ्रेजल वर्ब्स। तो कॉल्ड ऑफ का मतलब है पोस्टपोन करना। The match was postponed as it was raining cats and dog, क्योंकि बारिश हो रही थी, मूसलाधार बारिश हो रही थी, ऐसे रिलेट कर लीजिएगा। आगे बढ़ता हूं।
A wet blanket, a person who discourage enjoyment, मजा खराब करने वाला। आप सोचिए कि आप सर्दियों का समय है और आप एक ब्लैंकेट का मतलब क्या होता है, कंबल, कंबल ओढ़ के आराम से सो रहे हैं, ठीक है ना। अचानक से आपके कंबल को गीला कर दिया, कोई पानी फेंक दे उस पर, है, या फिर आप है ना बहुत थके हुए हो, बहुत परेशान हो आप, और आप सोने के लिए जा रहे हैं और आपको कंबल लिया और ओढ़ने के जैसे आपने ओढ़ा देखा यार वो कंबल पहले से गीला पड़ा हुआ है, आपका सारा मजा किरकिरा हो गया, यार क्या है ये, मैं इतना थका रहा घर पे आया हूँ और ये कंबल सारा गीला मिला मुझे। और वो स्पेशली इन सर्दियों के समय में है, सर्दियों के समय आपको कंबल गीला मिलता है तो आप हो गए ना परेशान, तो हो गया ना मजा खराब करने वाला programme. A person who discourages enjoyment, जिसका पूरा एंजॉयमेंट खराब हो गया। Sentence, had I known he is such a wet blanket, blanket, had I known, अगर मैं ये जानता कि वो क्या है, सच ए वेट ब्लैंकेट, वो ऐसा भाई साहब मजा खराब करने वाला आदमी है, I would have never invited him to the party. क्या कमाल सेंटेंस है। कारण बताता हूं आपको कमाल क्यों बोला मैंने इसको, क्योंकि यहां आपको दो चीजें सिखाऊंगा, एक सिखा चुका उसको रिकॉल करवाऊंगा, दूसरी सिखाऊंगा प्रेपोजिशन में आएगी जो। सुनो, had I known, question mark दिख रहा है क्या सेंटेंस के लास्ट में? नहीं है ना। और सेंटेंस की शुरुआत हुई है हेल्पिंग वर्ब से, सेंटेंस के लास्ट में क्वेश्चन मार्क है नहीं, शुरुआत हो रही है हेल्पिंग वर्ब से। याद करिए कंडीशनल का थर्ड रूल है, लिख देता हूं, याद रखेंगे आप। कंडीशनल्स, कंडीशनल्स का थर्ड रूल था जिसका नाम क्या था, इम्पॉसिबल, इम्पॉसिबल, या फिर आप उसे कह सकते हो रिजेक्टेड, रिजेक्टेड कंडीशन। लिख रहा हूं आपके लिए स्पेशली, इम्पॉसिबल रिजेक्टेड कंडीशन, जिसमें हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, इफ के बाद हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म रहती है, अगले क्लोज में would, should, could, might plus have और वर्ब की थर्ड फॉर्म रहती है। तो मैंने आपको वहां पे बताया था कि ये जो एग्जाम्पल है ना, ये इन्वर्जन है। कितनी बार ये शब्द आया था ना पहले, ये इन्वर्जन है क्योंकि यहां पे कौन नहीं है, इफ नहीं है, इफ नहीं है इसलिए, इफ नहीं है इसलिए ये क्या है, इन्वर्जन है। तो कंडीशनल के तीसरे पार्ट को मैंने कुछ ऐसे ही सिखाया था आपको कि अगर इफ नहीं दे रखा हो तो हेड को स्टार्टिंग में रखेंगे, इन्वर्जन करेंगे, उसके बाद सब्जेक्ट रखेंगे, फिर मेन वर्ब रखेंगे, आगे सेंटेंस बढ़ता चला जाएगा, ठीक है ना, याद रखिएगा। तो had I known he such wet blanket I would have never invited him. अब मैं आपको सिखाता हूं, देखो एक तो याद रखना welcome, welcome एक वर्ब होती है इनवाइट, एक होती है एडमिशन, एक होती है एडमिशन, welcome, invite, admission, ठीक है ना। इनके बाद, इनके बाद टू प्रेपोजिशन का यूज किया जाता है कि अगर बाद में कोई प्लेस दे रखा होता है, जगह ही कम पड़ गई आज तो मेरे पास, अगर कोई प्लेस दे रखा तो कोई स्थान दे रखा होता है। अब आप खुद सोचो, invited him in the party, अगर इस टू की जगह पर इन लिखा हुआ आ जाता, बहुत सारे बच्चों को पता ही नहीं चलता कि कोई एरर है भी क्या, इसकी जगह पे क्या लिखा हुआ आ जाता, इन लिखा हुआ आ जाता, तो उनको क्या लगता, सही लगता, जबकि सही है नहीं बेटा।
वेलकम, इनवाइट, एडमिशन, इनके बाद टू प्रेपोजिशन आती है। अगर बाद में कोई प्लेस, कोई स्थान दे रखा और पार्टी प्लेस ही है, पार्टी अपने आप में क्या है, प्लेस ही है, ध्यान रखिएगा, भूलना मत, ठीक है ना, भूलना मत। और अगर आप परमानेंट याद करना है तो एक दो दोस्तों को बता देना कि आपने ऐसा कुछ पढ़ा है, और उनको जब रिकॉल करवाओगे याद हो जाएगा आपको परमानेंट। और मैं प्रेपोजिशन के अंदर क्लियर करवा भी दूंगा, बेफिक्र रहिए आप। लेकिन यहाँ आया है तो मैं मेरी मुझे ऐसा लगता है कि एक बार यहाँ जिक्र किया, एक बार प्रेपोजिशन में जिक्र करूंगा, परमानेंट फिट हो जाएगी, फोटो बन जाएगी दिमाग के अंदर, एग्जाम के अंदर अप्लाई कर पाओगे। दूसरा इसको याद कर, जैसे अभी इसको याद किया भी तो था क्या, ये मैंने आज ही थोड़ी पढ़ा है आपको ना, पहले बता चुका टेंस वाले पार्ट के अंदर याद हो गया। ऐसे चीजों को रिलेट करके आप याद करो यार, क्यों याद नहीं होगी, बड़ी जबरदस्त तरीके से याद हो सकती चीजें। उम्मीद करता हूँ सबके समझ में आ रही होंगी। कमेंट्स देख लेते हैं, बिल्कुल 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 सब सही चल रहा है भाई, ठीक है, आगे बढ़ रहा हूं भाई। Idiom at a discount held, अच्छा ईडियम जीरो थ्री देख रहे हो आप, सोच रहे हो कि यार जीरो टू जीरो वन का गया, अरे बेफिक्र हो, जीरो टू जीरो वन करवा दिए, ठीक है ना। ऐसे बीस बीस के सेट बना रहा हूँ, बीस बीस में लेके आ रहा हूँ, ठीक है ना। डायरेक्ट इनडायरेक्ट भी अपना अगला टॉपिक होएगा, ठीक है ना। डायरेक्ट इनडायरेक्ट भी अपना अगला टॉपिक होने वाला है। डायरेक्ट इनडायरेक्ट जिसको नरेशंस के नाम से जानते हैं, नरेशन नरेश मेरे नाम से मिलता जुलता लगता है, कई बार मुझे कहते हैं स्टूडेंट कि सर नरेश से नरेशन बनाया गया, ऐसे इस तरीके से। At a discount held in low esteem, महत्व कम होना, महत्व कम होना। देखो कैसे याद करोगे, देखो ईडियम बड़े आसान होते हैं, याद ऐसे करते हैं। मान लीजिए आप कोई चीज खरीद के लेके आते हो, कोई भी कोई भी आपने मोबाइल खरीदा, कोई कपड़े खरीद के लेके आए हो आप, कोई भी आप कोई भी चीज खरीद के लेके आते हो, और फिर आपसे सामने वाला आप उसको बोलते हो यार डिस्काउंट चल रहा था मैं खरीद के ले आया, आपकी मार्केट वैल्यू का आपको लगता नहीं कि सामने अच्छा डिस्काउंट में लेके आया क्या, हमने तो सोचा यार वैसे ही खर्चा किया तने, हो गया, याद हुआ, महत्व कम होना, सामने वाले की नजर में महत्व ही कम हो गया, अच्छा डिस्काउंट में लिया है क्या, फिर तो यार सस्ता ही पड़ा होगा तुझे, फिर तो इतना महंगा नहीं होगा। कई बार आप किसी को कहते हो कि यार ये चाहिए कि तुझे इतने रुपए का लाया, फिर वो इतने का आया तू तो ऑफर में लाया था, डिस्काउंट में लाया था, जब डिस्काउंट चल रहा था, एक के साथ तीन फ्री वाली स्कीम चल रही थी। ये एक के साथ थ्री वाली को इंग्लिश में बोलते हैं जिमिक, ये मीनिंग याद करना काम आएगा कल को सिनोनिम्स वगैरह में देखने को मिले। जिमिक का मतलब भी क्या होता है, एक तरीके से आपको कहीं ना कहीं किसी तरीके में किसी चीज में मतलब टेक्निक ऐसी लगाते हैं ना कंपनी वाले, दुकान वाले, शॉप वाले, कोई भी एक के साथ दो फ्री, तीन फ्री, चार फ्री, उसको बोलते हैं गिमिक, ठीक है ना। तो अब पहले एक बार इसको याद कर लेते हैं। हेल्ड इन लो एस्टीम, महत्व कम होना, ये यहाँ पे इसका एग्जाम्पल छपा पड़ा है। Nowadays honest persons are at a discount, आजकल के दिनों में जो ईमानदार आदमी है ना, आर एट ए डिस्काउंट, उनका महत्व कम हो चुका है। ईमानदार आदमी के ऊपर ज्यादा लोग फोकस नहीं करते, जो बिना मतलब की बातों का हवा बनाए घूमते रहते हैं, ठीक है ना, बेफिजूल बातें करते हैं, उनके ऊपर लोग ज्यादा ध्यान देते हैं कि हाँ यही सही कह रहा होगा। मतलब जो चीजों को हाइप करके आपके सामने प्रेजेंट करता है ना, उसके ऊपर तो आपका ध्यान जाता है ज्यादा, और जो अपना काम कर रहा है, आप, आपके एग्जाम को पॉइंट ऑफ व्यू में ध्यान में रखते हुए अगर कोई व्यक्ति काम करता है, आपका ध्यान उस पर कम रहता है।
और कई बार आप ऐसी वीडियो देखते हो ना, बस क्या रंग क्यों होता है पीला, भाई साहब उस उस वीडियो के ऊपर व्यू मिलते हैं लाखों करोड़ों में, और एक आदमी है जो कुछ ढंग की चीज आपको बता रहा है उस पर व्यू मिलते ही नहीं है। फैक्चुअल बात है भाई, सब यही काम करते हैं आजकल, ठीक है ना, सबका इनकी तरफ ही ध्यान रहता है। चलो कोई बात नहीं, अब रहता है तो रहता है, लेकिन ये आर यहाँ पे किसका काम कर रहा है, मेन वर्ब का काम कर रहा है, ध्यान रखना, आर किसका काम कर रहा है, मेन वर्ब का काम करता है, ठीक है। आगे बढ़ रहा हूं। A man of straw, a person who has weak integrity, character, ढुलमुल या अविश्वसनीय व्यक्ति जिस पर ज्यादा विश्वास किया नहीं जा सकता। याद करना, एक छोटी सी स्टोरी है मेरे पास इसके लिए। ए मैन ऑफ स्ट्रॉ, देखो एक कई बार आप जूस वगैरह पीते हो, है ना, तो होता क्या है कि बेसिकली लड़कियां स्ट्रॉ लगाती है, स्ट्रॉ लगा के वो जूस को पीती है। वहीं फिर एक लड़का आता है, और लड़का भी क्या बेसिकली देखा तो ऐसा मोस्टली तो ये होता है कि लड़के आते हैं वो जूस वूस पीते हैं, सीधा ग्लास को लगाया मुंह के गट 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 पी गए, ठीक है ना। लेकिन आपने देखा कि एक आदमी आता है, एक लड़का आता है, वो वो उसको भी स्ट्रो चाहिए भाई साहब, उसने भी स्ट्रो लगाई और फिर वो स्ट्रो से पी रहे सिप सिप कर करके। आप देखते हैं अरे क्या यार ये तो स्ट्रो से तो जूस पीते हैं, इस पे क्या ही विश्वास कर लेंगे, है ना। स्टोरी बना रहा हूं, आप में से अगर कोई स्ट्रो से पीता हो तो कोई वैसे ये बुरे मानने वाली बात नहीं, मैं तो एक मीनिंग याद करवाने का तरीका है मेरा, ठीक है ना। तो a man of straw, a person who has weak integrity, a character, ढुलमुल। आप ये तो ढुलमुल रवैया है यार उसका, अविश्वसनीय व्यक्ति, उस पर क्या ही विश्वास करेंगे अपने, इस तरीके से आप याद कर लो, ठीक है ना। तो अच्छा ये इसका एग्जाम्पल है। पीपल रेस्पॉन्ड, पीपल प्लूरल था ना, रेस्पॉन्ड वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है। People respond their faith in him, लोगों ने अपना विश्वास उसमें दिखाया, बट लेकिन he proved to be a man of straw, लेकिन वो तो अविश्वसनीय व्यक्ति निकला। लोगों ने अपना विश्वास उसमें दिखाया, लेकिन वो कैसा व्यक्ति निकला, ढुलमुल निकला, अविश्वसनीय, उस पर विश्वास नहीं किया जा सकता। याद रखिएगा, सिंपल प्रेजेंट का सेंटेंस है। अगला चलते हैं। In the doldrums, a period of depression या नो एक्टिविटी और डेवलपमेंट, डामाडोल स्थिति में होना, ए पीरियड ऑफ डिप्रेशन, ठीक है ना। डोलड्रम मीनिंग याद करवाता हूं आपको, देखो मीनिंग याद करवाता हूं आपको जबरदस्त। सबसे पहले तो एक मीनिंग आप ये याद कर लो, डोलड्रम जो लिखा हुआ है ना, ये डोलड्रम ही अपने आप में क्या होता है, पीरियड ऑफ डिप्रेशन। एक होता है doleful, D O L E F U L, doleful. Doleful का मतलब क्या होता है, gloomy, G L double O M Y, gloomy, ठीक है, ग्लूमी। एक मीनिंग और याद करो, डिटेस्ट। एक मीनिंग और याद करो, dismay, M A Y, dismay. Meaning याद करना जरूर, काम के मीनिंग है, क्योंकि मैंने जैसे डोल ड्रम देखा ना, मुझे ये मीनिंग दिमाग में आए मेरे कि यार ये मीनिंग आप तक डिलीवर होने चाहिए, बहुत जरूरी है। डोलेफुल, डोलेफुल के सिनोनिम छाप रहा हूं मैं सारे के सारे, ये पर्यायवाची है एक दूसरे के। ग्लूमी, डिटेस्ट, डिसमे, इन सब का अर्थ क्या होता है, उदास। इन सब का मतलब क्या है, उदास है, सब उदास के है। एक और आपको याद करो, S O M B R E, sombre. Sombre का भी मतलब क्या होता है, उदास। अब इनको याद कैसे करेंगे, कोई व्यक्ति है जिसके फुल डोले वोले हैं, डोले फुल, फुल डोले वोले लेके घूम रहा है। आप जिम में गए, जिम करने के लिए आपने देखा यार यार इसके तो अच्छे खासे डोले फुल हैं, आप उसको देख के उदास हो गए यार मेरी तो ऐसी बॉडी कम बनेगी। ग्लूमी, आपने जैसी उसकी बॉडी देखी, आपके चेहरे का ग्लू, ग्लू का मतलब ग्लो, आपके चेहरे का ग्लो गायब हो गया। ऐसे याद कर लो, ऐसे रिलेट कर, करा करो आप, ग्लो गायब हो। डी टेस्ट, जैसे ही आपके टीचर ने आपसे बोला कि बेटा कल टेस्ट है तेरा, और आज ये मैं टेस्ट लूंगा तेरा, तो आपके चेहरे पे उदासी छा गई, अरे टेस्ट लेंगे तो मेरी तो सारी पोल खुल जाएगी। फिर डिसमे, इस मई को, अरे यूं याद कर लो, इस बार मई में, अभी देख लो आप इस महीने में ही अप्रैल के अंदर इन्हीं महीनों में इतनी भयंकर गर्मी पड़ रही है, तो सोचो दिस मई, इस बार जो मई का महीना आएगा, जून जुलाई ये महीने आएंगे, तो कैसी गर्मी पड़ेगी, लोगों के चेहरे पे उदासी छाई, लोगों के चेहरे गर्मी में वैसे ही लटके रहेंगे, आप देखोगे यार यार पहले बहुत गर्मी पड़ रही है, उदास रहते हैं सारे दिन, ठीक है ना। बिजली का बिल फालतू आएगा, घर में कूलर पंखे एसी वैसी सब फालतू चलेंगे। सोमब्रे, सोमब्रे को आप यूं याद करके चलो, जैसे ये मान लो कि ये लिखा हुआ है सोमवार, सैटरडे संडे की छुट्टी रहती है, और सोमवार, सोमब्रे, सोमवार को अगर आपको स्कूल कॉलेज अपने ऑफिस कहीं जाना पड़ता है तो चेहरे पे उदासी छा जाती है ना, क्योंकि इन दो चार दिनों में फुल एंजॉय करा रहता है, आपने मस्ती करी रहती है, तो उदासी छा गई। ये याद हो रहे हैं, ऐसे याद कर सकते हो आप, ठीक है। तो ये कुल मिला के मैंने आपको कुछ वर्ड्स याद करवाए हैं, ये भी ध्यान रखिएगा, उससे रिलेट हो गए। इन द डोल्ड्रम्स तो याद कर लेना, a period of depression, no activity और डेवलपमेंट, डावाडोल स्थिति में होना, ये इसका एक एग्जांपल है। आफ्टर माय ब्रेकअप, मेरे ब्रेकअप के बाद I was consistently in the doldrums, मैं क्या था, डावाडोल स्थिति में था, क्या करूं क्या ना करूं, ब्रेकअप के बाद उसके दिमाग में यही चला था। तो ये हो गया अपने पास, ये एडियम याद हो गया। तो उम्मीद करता हूं आज का लेक्चर आपको समझ में आएगा, अच्छा लगा होगा, ये नोट डाउन कर लीजिएगा सबके सब। वैसे पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल ही जाता है। तो पढ़ते रहिए, उत्कर्ष के साथ जुड़े रहिए, सब्सक्राइब वगैरह नहीं करा तो कर लीजिए, कोई बात नहीं, ठीक है ना, इसके भी पैसे वैसे तो लगते नहीं है। तो कुल मिला के मेन मोटिव है अपना मेहनत करते रहना, पढ़ाई करते रहना, ठीक है। तो घर पे रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए, लिखते रहिए, अच्छे रहिए, अच्छा खाइए, अच्छे पिए। धन्यवाद, टेक केयर, बाय बाय।